तो ये जो बेसिसिटी का ऑर्डर है ये हमेशा एप्लीकेबल नहीं होगा, ये हमेशा एप्लीकेबल नहीं होगा। ये सर कब एप्लीकेबल होगा? जब हमारे पास मीडियम कैसा होगा, या तो हो वेपर फेज या हो एप्रोटिक सॉल्वेंट। रीजन क्या है सर, क्या समस्या आ गई कि ये पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में या फिर एक्वस सॉल्यूशन में ये ऑर्डर नहीं रहता है। अगर दोनों फैक्टर स्टेबल कर रहे हैं, ठीक है, तो दोनों का मेरे को क्या लेना पड़ेगा, रिजल्टेंट लेना पड़ेगा। तो जो रिजल्ट आएगा उसके बेसिस पे हम बताएंगे। देख लो भाई 213 23, अरे इतना तो पता ही है ना, 213 और 231 में से कौन ज्यादा है, अरे बोलो भाई, क्लियर है। तो ये हम ऐसे ऑर्डर याद रख लेंगे।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका PhysicsWallah की दुनिया में। मैं हूं मोहन सिंह और आज मैं आपके लिए लेके आया बेटा RAFTAAR सीरीज में organic chemistry का लेक्चर नंबर 14, ठीक है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे बेटा Electronic Effect, ठीक है, जो हमने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था और इधर अभी हम कंटिन्यू करने वाले हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, हमने Inductive effect के बारे में पढ़ा था कि क्या होता है, कितने टाइप का होता है और उसके क्या-क्या एप्लीकेशन हो सकते हैं। उन्हीं एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन था हमारे पास बेसिसिटी के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। तो आज के लेक्चर में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि Basicity of Amines एंड उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे Resonance और उसके कुछ इफेक्ट वगैरह जितना कवर हो पाएगा वो करेंगे भाई, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं होमवर्क की जो आपको दिया था। तो हमारे पास है H N H two, C H three N H two, C L N H two, ये हमारे पास है। हमें बतानी है बेसिसिटी। क्या बतानी है? बेसिसिटी। तो बेसिसिटी के लिए आपको क्या बताया था? बेसिसिटी के लिए हमने बताया था कि कैटायन की स्टेबिलिटी देख, देखते हैं, किसकी देखते हैं? कैटायन की। तो कैटायन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, H, नाइट्रोजन को H प्लस देंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास H N H three plus, इधर बन जाएगा C H three N H three plus और इधर बन जाएगा C L N H three plus. ये बन गया हमारे पास, ठीक है। अब हम देखेंगे कौन कौन सा इफेक्ट है जो ग्रुप्स इधर प्रेजेंट है उनका। तो अगर हम बात करें फर्स्ट में, तो इधर H का कौन सा इफेक्ट होता है? जीरो, ठीक है। H का कौन सा इफेक्ट है? जीरो, विजिबल है क्या? ठीक है, रुको एक सेकेंड, दूसरा कलर कर लेते हैं। हाँ भाई, H का कौन सा इफेक्ट है? जीरो। सी एच थ्री का कौन सा है बेटा? प्लस आई, और सी एल का कौन सा लगेगा? माइनस आई। तो प्लस को प्लस स्टेबल करेगा, माइनस को माइनस स्टेबल करेगा, इसलिए इधर जो बेसिसिटी का ऑर्डर आएगा तो करेक्ट क्या जाएगा हमारे पास? अगर इसको हम बोले ए, इसको हम बोले बी और इसको कहे सी, तो हमारे पास सबसे ज्यादा बेसिक होगा बी, देन होगा हमारे पास ए और देन आएगा हमारे पास सी। क्लियर है भाई?
ठीक है, सिंपल है बिल्कुल। नेक्स्ट अगर हम बात करें ये, तो बताइए भाई क्या है इसका आंसर। तो इसका आंसर फिर से वही ए बी सी डी बोल देते हैं सबसे पहले। तो ये हो गया हमारे पास ए, ये बी, ये सी और ये डी। तो सर सेम ही है। क्या करना है सर, H प्लस दे और H प्लस दे के कैटायन बनाए, तो फर्स्ट वाला बनेगा हमारे पास H N H three plus, second क्या बनेगा हमारे पास R N H three plus, third क्या बनेगा हमारे पास R N H R two plus, ठीक है, और थर्ड क्या है हमारे पास fourth R N R R और इधर आ गया हमारे पास एच, ठीक है, और इधर क्या आ गया बेटा पॉजिटिव चार्ज। तो बस अब हमें इनकी स्टेबिलिटी देखनी है, कैटायन बन गए। तो अगर इधर देखेंगे तो सर जीरो इफेक्ट एच का, आर का प्लस आई, इधर भी आर का प्लस आई, बट सर इधर दो दो प्लस आई लग रहे हैं, ठीक है, इधर सर तीन तीन प्लस आई लग रहे हैं, कितने लग रहे हैं भाई, तीन तीन प्लस आई लग रहे हैं। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? जितना ज्यादा प्लस आई उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी ऑफ कैटायन, और जितनी ज्यादा कैटायन की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा बेसिसिटी। तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा कि सर बेसिसिटी का ऑर्डर हमारा ये हो जाएगा। क्लियर है भाई? तो इसका मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या कि Basicity of Amines, Basicity of Amines क्या बोल सकते हैं हम, Basicity of Amines हम बोल सकते हैं sir NH3 then primary amine या वन डिग्री एमाइन, क्लियर है भाई। देन क्या आएगा हमारे पास टू डिग्री एमाइन या सेकेंडरी एमाइन, और लास्ट क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री डिग्री एमाइन, जिसको हम क्या बोलते हैं टर्सरी एमाइन, ठीक है। बट इधर भैया थोड़ी सी समस्या है, इधर हमें थोड़ी सी समस्या है। क्या समस्या है वो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो ये जो बेसिसिटी का ऑर्डर है ये हमेशा एप्लीकेबल नहीं होगा, ये हमेशा एप्लीकेबल नहीं होगा। ये सर कब एप्लीकेबल होगा, जब हमारे पास मीडियम कैसा होगा, या तो हो वेपर फेज या हो एप्रोटिक सॉल्वेंट। कैसा हो बेटा, एप्रोटिक। तो यहां हमें थोड़ी सी समस्या है। क्या है भाई समस्या, एप्लीकेबल, ठीक है। नेक्स्ट में आपको वैसे मिल जाएगा फॉर वेपर फेज, वेपर फेज और एप्रोटिक सॉल्वेंट, एप्रोटिक सॉल्वेंट, अरे समझे कि नहीं समझे? अरे समझते हो? नहीं सर इतना तो नहीं है, मतलब हमें ठीक है आपने बोल दिया, हमने मान लिया, बट रीजन क्या है? रीजन क्या है सर, क्या समस्या आ गई कि ये पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में या फिर एक्वस सॉल्यूशन में ये ऑर्डर नहीं रहता है? तो उसके लिए हम आते हैं इधर, नोट लिख रखा है बेसिसिटी ऑर्डर ऑफ एमाइंस, जो कि हमारे पास क्या दे रखा है जीरो डिग्री। जीरो डिग्री का मतलब क्या है बेटा इधर अमोनिया, जीरो डिग्री का मतलब क्या है इधर अमोनिया, इधर मैं लिख भी देता हूं, इस जीरो डिग्री का मतलब क्या है इधर बेटा अमोनिया। तो N H three is less than one degree amine is less than two degree amine is less than three degree amine, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। तो सबसे ज्यादा बेसिक थ्री डिग्री दे रखा है और is applicable in vapour phase और नॉन पोलर मीडियम जैसे बेंजीन और ईथर, ठीक है, इनमें एप्लीकेबल होता है, ठीक है। किसमें एप्लीकेबल नहीं होता? एक्वस फेज में नहीं होता है, पोलर प्रोटिक में नहीं होता है, ठीक है। इधर लिख भी देता हूं, not, not in vapour, sorry, not in, not applicable, not applicable in aqueous, aqueous medium और प्रोटिक सॉल्वेंट्स, और प्रोटिक सॉल्वेंट, इसमें एप्लीकेबल नहीं होगा, इसमें एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही? बोलो भाई। ये हमारे पास आ गया not applicable in aqueous medium और प्रोटिक, प्रोटिक लिखा था हमने तो ये पता नहीं क्या आ गया, और प्रोटिक सॉल्वेंट, ठीक है, प्रोटिक सॉल्वेंट में एप्लीकेबल नहीं होगा। अब क्वेश्चन आता है कि सर क्यों, ये तो हमने आपकी बात पहले भी मान ली, बट हमें ये बताया कि ऐसा क्यों नहीं होता है। तो इधर है भाई हमारे पास basicity order of amine in aqueous, in liquid state और पोलर मीडियम और aqueous solution depends upon two factor. जो हमारे पास बेसिसिटी है एमाइन की, वो अगर हम बात करें एक्वस मीडियम में या लिक्विड स्टेट में बात करें, ठीक है, तो हमारे पास दो फैक्टर पर डिपेंड करती है। फैक्टर नंबर वन है सेम जो हमने अभी पढ़ा है, Electronic Effect, Electronic Effect, ठीक है, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, इंडक्टिव, Inductive effect, ठीक है। और दूसरा हमारे पास जो फैक्टर है वो हम बोलेंगे सॉल्वेंट, ठीक है। सॉल्वेंट का इफेक्ट रहेगा, आएगा सॉल्वेंट इफेक्ट, या फिर इसको हम बोलेंगे सॉल्वेशन एनर्जी, या फिर बोल देते हैं इसको हाइड्रेशन एनर्जी, हाइड्रेशन एनर्जी, या फिर इसको बोल सकते हैं हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग। एक ही बात है मतलब इधर। क्लियर है भाई? दो फैक्टर पर डिपेंड कर रहा है वो हमारे पास स्टेबिलिटी। देखो जो बेसिसिटी है वो दो फैक्टर पर डिपेंड कर रही है। कौन कौन से फैक्टर पे? एक है हमारे पास Electronic Effect की जो कैटायन बनेगा, जो कैटायन बनेगा वो Electronic Effect से स्टेबलाइज होगा, और दूसरा हमारे पास सॉल्वेंट भी उसको स्टेबलाइज करेगा, सॉल्वेंट भी स्टेबलाइज करेगा। तो भाई अगर दोनों फैक्टर स्टेबल कर रहे हैं, ठीक है, तो दोनों का मेरे को क्या लेना पड़ेगा, रिजल्टेंट लेना पड़ेगा। तो जो रिजल्ट आएगा उसके बेसिस पे हम बताएंगे। कॉन्सेप्ट अभी भी सेम है, कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होना है, कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होगा बेटा, ठीक है। कॉन्सेप्ट अभी भी सेम है कि कैटायन की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग ही बेसिसिटी डिसाइड करेंगे, ठीक है। चलो भाई अब हम देखते हैं कि हमारे पास on the basis of stability of cation, first है हमारे पास stability, stability of cation, stability of cation on the basis of stability of cation on the basis of electronic effect, on the basis of electronic effect, ठीक है। अब देखो भाई इधर क्या आएगा हमारे पास। सबसे पहले बात करें हम NH3 की, तो NH3 प्लस H प्लस, ध्यान से जल्दी जल्दी करेंगे, है ना। ये हमारे पास वन डिग्री अमाइन की अगर हम बात करें तो R N H two plus H plus, भाई बेसिसिटी का मतलब यही तो हुआ। फिर है हमारे पास R two N H plus H plus, और इधर आएगा हमारे पास R three N plus H plus, ये आ गया हमारे पास। क्लियर है भाई? अब इसमें अगर हम बात करें तो क्या होगा, देखो ये कैटायन हमारे पास बन रहे हैं भाई, इधर कैटायन बनेंगे बे, भाई बेस वही होते हैं जो लोन पेयर किसको देते हैं, H प्लस को, या जो H प्लस एक्सेप्ट करते हैं। तो इधर हमारे पास क्या बना, इधर बना H N H three plus, H N H three plus बन गया, ठीक है। और इधर हमारे पास बन गया R N H three plus, जो हमने अभी पढ़ा है वही है सेम, और ये हमारे पास R N H टू प्लस, क्लियर है, चार बॉन्ड बना रहा है तो पॉजिटिव आएगा ही, आर एन आर आर और ये आ गया H प्लस, ये आ गया हमारे पास, ठीक है भाई। तो अगर इसके अकॉर्डिंग हम देखें तो क्या आएगा स्टेबिलिटी का ऑर्डर, इधर से जीरो, इधर प्लस आई, इधर भी प्लस आई, इधर से भी प्लस आई, ठीक है, इधर से भी प्लस आई, इधर से भी प्लस आई और इधर से भी प्लस आई। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे भाई? खूब प्लस आई, ठीक है, प्लस आई प्लस आई। तो इसके अकॉर्डिंग अगर स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखें, अब हम स्टेबिलिटी का ऑर्डर आएगा तो क्या आएगा बेटा, तो स्टेबिलिटी आ गई हमारे पास सबसे ज्यादा थ्री डिग्री एमाइन का कटोनी, थ्री डिग्री एमाइन का कैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल रहेगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास three degree, then two degree, then one degree और लास्ट में आ गया हमारे पास एन एच थ्री। क्लियर है भाई? तो इसके अकॉर्डिंग हमारे पास स्टेबिलिटी ये है तो बेसिसिटी का ऑर्डर भी यही होना चाहिए। बट अभी हमारे पास दूसरा फैक्टर भी है, तो दूसरा फैक्टर क्या है? दूसरा है हमारे पास on the basis of, on the basis of so stability of cation, ऐसे लिखेंगे stability of cation on the basis of basis of solvent, ठीक है। सॉल्वेंट के अकॉर्डिंग बेसिसिटी का ऑर्डर क्या होगा, या फिर हम बोल सकते हैं सॉल्वेंट के अकॉर्डिंग कैटायन की स्टेबिलिटी का क्या ऑर्डर होगा, जो कैटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर होगा वही बेसिसिटी का होगा इसके अकॉर्डिंग। तो मैं डायरेक्टली कैटायन बना रहा हूं हमारे पास, ठीक है। तो अगर हम फर्स्ट वाले का बनाएं, ठीक है, तो क्या बनेगा, N H H H H, ये बन गया हमारे पास अमोनिया का कैटायन, ठीक है। वन डिग्री का बनाएंगे तो क्या बनेगा, आर एन एच एच और इधर आ गया एच, ये आ गया हमारे पास पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। टू डिग्री का बनाएंगे तो क्या बनेगा, आर एन आर, इधर आया हमारे पास एच, इधर आया एच और ये आ गया पॉजिटिव चार्ज। और थ्री डिग्री का बनाएंगे तो तीन आर आ जाएंगे हमारे पास, आर एन आर आर और ये आ गया हमारे पास एच और ये आ गया पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब सॉल्वेंट में मान रहा हूं एच टू ओ, क्योंकि एच टू ओ भी तो क्या है हमारे पास, एक्वा सॉल्वेंट है। तो एच टू ओ सॉल्वेंट में क्या होगा, ये क्या है हाइड्रोजन, और ये भाई साहब क्या है ऑक्सीजन, ये क्या है एच, ये क्या है एच।
ये क्या है? एच, तो इधर क्या है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। इधर भी क्या है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। इधर भी क्या है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। क्या देख पा रहे हो आप, बताओ भाई, क्या देख पा रहे हो? क्या आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती हुई दिखाई दे रही है? बिल्कुल। इधर क्या हो रही है हमारे पास? हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। जितने ज्यादा हाइड्रोजन उतनी ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और अभी आप केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हो कि जब कभी हाइड्रोजन दो मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम के बीच में आता है, ठीक है, एन के साथ कनेक्टेड है, दूसरा हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, तो इधर धमाकेदार क्या होगी बेटा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। और जितनी ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो ये क्या है? अट्रैक्शन ही तो है। और जब कभी भी अट्रैक्शन होता है तो एनर्जी क्या होती है? सिस्टम से बाहर जाती है, एनर्जी रिलीज होती है। और जब कभी भी एनर्जी रिलीज होगी तो स्टेबिलिटी क्या होगी? इंक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि सिस्टम की एनर्जी क्या हुई है? कम, तो स्टेबिलिटी क्या होगी? इंक्रीज। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो जितने ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी। तो इसमें चार हाइड्रोजन बॉन्ड, मतलब चार चार हाइड्रोजन थे तो चारों से होगा। इसमें कितने हाइड्रोजन है हमारे पास? तीन। तो इसमें हमारे पास कहां कहां पॉसिबिलिटी होगी? इधर ओ एच एच, इधर क्या आएगा? ओ एच एच, इधर भी क्या आएगा हमारे पास? ओ एच एच। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो इधर हमारे पास, अब इसमें अगर देखोगे तो इसमें हमारे पास एक ही जगह पॉसिबिलिटी है ओ एच एच। इसमें अगर आप देखोगे तो ओ एच एच और इधर क्या आएगा? ओ एच एच। बोलो भाई, समझते हो कि ना ही समझते? बताओ भाई। ये आ गया हमारे पास, तो इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये हो गई, इधर हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये हो गई। तो टू डिग्री अमाइन में दो जगह होगी, थ्री वन डिग्री अमाइन में तीन हो रही है हमारे पास, ठीक है, ये आ गया। और थ्री डिग्री अमाइन में हमारे पास एक ही जगह होगी, ओनली ये। क्लियर है भाई? तो सॉल्वेंट की स्टेबिलिटी, अब अगर इसके अकॉर्डिंग हम स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखें तो मैं इन चारों को अलग अलग डब्बे में बंद कर दूं क्या, जिससे आपको मिक्स ना करे आप। वैसे तो आप नहीं करोगे, समझदार हो, बट फिर भी फिर भी हम कर देते हैं इधर, जिससे कि आप बिल्कुल ना हो। एक हमारे पास ये बना हुआ है, ठीक है, दूसरा हमारे पास ये बना हुआ है, तीसरा हमारे पास ये बना हुआ है, इसको दिक्कत आएगी है ना, और चौथा हमारे पास ये बना हुआ है, ये बने हुए भाई। क्लियर है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, और ये हो रही है हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। तो अगर अब इसके अकॉर्डिंग स्टेबिलिटी का ऑर्डर देखें, अब क्या देखें बेटा, स्टेबिलिटी का अगर ऑर्डर देखें तो क्या होगा हमारे पास? क्या आप देख पा रहे हो कि जस्ट अपोजिट हो रहा है? क्या आप देख पा रहे हो कि ऑर्डर जो आ रहा है हमारे पास क्या आएगा? अपोजिट ऑर्डर आएगा जो Electronic Effect में है। सबसे ज्यादा स्टेबल क्या है अभी? NH3 का कैटायन, तो सबसे ज्यादा आएगा हमारे पास NH3, then आएगा 1 डिग्री, then आएगा 2 डिग्री और देन आएगा 3 डिग्री। बोलो भाई क्लियर है या नहीं है? तो अब तो समस्या हो गई। अब क्या हो गई हमारे पास? समस्या हो गई। क्या समस्या हो गई कि सर जब हम स्टेबिलिटी देख रहे हैं, जब हम स्टेबिलिटी देख रहे हैं किसके अकॉर्डिंग, जब हम स्टेबिलिटी देख रहे हैं सॉल्वेंट के अकॉर्डिंग, तो हमारे पास NH3 सबसे आगे है। बट जब हमने स्टेबिलिटी देखी थी किसके अकॉर्डिंग, Electronic Effect के अकॉर्डिंग, तो NH3 सबसे पीछे, मतलब जस्ट अपोजिट ऑर्डर आ रहा है। तो फिर क्या करें? तो फिर अब हमें इन दोनों इफेक्ट का रिजल्टेंट लेना पड़ेगा, और रिजल्टेंट के लिए बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। क्या है भाई? देखो 2 डिग्री एमाइन जो है, 2 डिग्री एमाइन में हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी ठीक ठीक हो रही है, 2 डिग्री एमाइन में हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी ठीक ठीक हो रही है, और इधर प्लस आई भी बढ़िया लग रहा है, ठीक है। तो 2 डिग्री एमाइन हमेशा हाईएस्ट, मतलब ये ऐसा है जो दोनों साइड दल बदल लेता है, ठीक है। Electronic Effect आता है, बोले भाई किसकी साइड, तेरी साइड। हाइड्रोजन बॉन्डिंग आती है, बोले किसकी साइड, बोले तेरी साइड, ठीक है। तो इसलिए ये सबसे ज्यादा प्रायोरिटी, मतलब सबसे ज्यादा बेसिक रहता है, ठीक है। आजकल यही है कि भाई जो भी हमारे पास माहौल चल रहा है उस माहौल के अकॉर्डिंग जो इंसान जितनी जल्दी बदल जाता है, ढल जाता है माहौल के अकॉर्डिंग, उतना ज्यादा क्या होता है बेटा, वो इंसान सक्सेसफुल होता है। सही बात है। तो सेम हमारे पास 2 डिग्री एमाइन के लिए भी यही होगा। तो अब हम बात करें फाइनल बेसिसिटी का ऑर्डर, ठीक है, फाइनल बेसिसिटी का ऑर्डर। तो if, if R is small, अगर आर क्या होगा हमारे पास, स्मॉल होगा, मतलब R is equal to C H three, ठीक है। आर क्या हुआ हमारे पास, स्मॉल हुआ, मतलब आर की जगह क्या रख दिया हमने, मिथाइल रख दिया है। तो अब क्या रहेगा, प्लस आई क्या रहेगा, कम रहेगा, तो plus I will be less, तो प्लस आई क्या रहेगा, लेस रहेगा। तो अब देखो Electronic Effect कम लग रहा है, तो जिसको 3 डिग्री को सबसे ज्यादा फायदा हो रहा था और 1 डिग्री को जो नुकसान हो रहा था, तो अब प्लस आई तो कम लग रहा है, तो इसकी नहीं चलेगी, अब आई की नहीं चलेगी, किसकी चलेगी, इसके अकॉर्डिंग चलेगी। और इसमें 1 डिग्री आगे आ रहा है 3 डिग्री से, तो हमारे पास जो बेसिसिटी का ऑर्डर आएगा, बेसिसिटी का जो ऑर्डर आएगा तो क्या आएगा बेटा, तो बेसिसिटी होगी हमारे पास, बेसिसिटी हमारे पास होगी बेटा second 2 degree amine, 2 degree, then 1 degree, then 3 degree और लास्ट में अमोनिया। अमोनिया लास्ट में ही रहना है, फिक्स है, और 2 डिग्री सबसे आगे ही रहना है, ठीक है। 1 डिग्री 3 डिग्री में अगर Electronic Effect डोमिनेट करेगा तो 3 डिग्री वाला ज्यादा आ जाएगा, और अगर हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग इफेक्ट डोमिनेट करेगा तो हमारे पास 1 डिग्री वाला आ जाएगा। तो अगर भाई आई, आर ग्रुप क्या था, स्मॉल था, तो प्लस आई इफेक्ट क्या लगेगा, कम, इसलिए हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला फैक्टर डोमिनेट करेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है हमारे पास, दूसरा पॉइंट है इसमें कि इफ आर इज लार्ज, अगर आर क्या रहेगा, लार्ज रहेगा, मतलब R is C two H five हो सकता है या फिर इससे बड़ा कोई भी हो, ठीक है। सी टू एच फाइव के अलावा कोई, मतलब सी एच थ्री के अलावा कोई भी बल्कि ग्रुप हो चलेगा, सी एच थ्री के अलावा कोई भी ग्रुप हो चलेगा, C two H five, C three H seven, ठीक है, सब चलेंगे बेटा। तो अगर हमारे पास आर लार्ज हुआ तो उस वाले केस में जो बेसिसिटी का ऑर्डर आएगा, तो अब क्या होगा, इस वाले केस में हम बोल सकते हैं कि plus I will be more, इस वाले केस में प्लस आई क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा, तो हमारे पास बेसिसिटी, बेसिसिटी क्या आएगी भाई बताई दो। अरे बेसिसिटी क्या आएगी, तो सर हमारे पास बेसिसिटी हो जाएगी कि 2 डिग्री तो सबसे आगे रहेगा ही, अब आ जाएगा 3 डिग्री, देन आएगा 1 डिग्री, और फिर हमारे पास आ जाएगा अमोनिया। बोलो भाई समझे कि नहीं समझे, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। तो अगर आपके पास ऑर्डर आता है तो आप बता दोगे, और अगर आपसे रीजन पूछता है तो रीजन भी आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो बेसिसिटी का ऑर्डर आ रहा है ये Electronic Effect और सॉल्वेशन एनर्जी का दोनों के रीजन की वजह से, ठीक है, दोनों इफेक्ट की वजह से फाइनल आया हमारे पास। क्लियर है भाई। अब देखो हमारे पास शॉर्ट में क्या याद रखोगे आप, शॉर्ट में ट्रिक, ट्रिक लिख देते हैं ना, ये वर्ड ज्यादा अच्छा लगता है आपको। तो सिंपल है कि अगर if R group is small, if R group is small, if R is small, तो हमारे पास जो बेसिसिटी का ऑर्डर आएगा वो क्या रहेगा, स्मॉल नंबर रहेगा। तो small number, small number, small number क्या होगा हमारे पास, 2 1 3 0, 2 1 3 आ जाएगा, 2 डिग्री, 1 डिग्री, 3 डिग्री, और लास्ट में एन एच थ्री को मैंने 0 डिग्री बोल रखा है इधर, ठीक है। और अगर हमारे पास दूसरा क्या हुआ बेटा, दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि if if R is large, तो नंबर भी क्या होगा हमारे पास, लार्ज रहेगा, तो लार्ज नंबर आएगा। तो लार्ज नंबर क्या होगा, लार्ज नंबर होगा टू की पोजीशन तो फिक्स है, इस वाले केस में आ जाएगा टू के बाद आ जाएगा थ्री वन जीरो। देख लो भाई टू वन थ्री टू थ्री, अरे इतना तो पता ही है ना, टू वन थ्री और टू थ्री वन में से कौन ज्यादा है, अरे बोलो भाई, क्लियर है। तो ये हम ऐसे ऑर्डर याद रख लेंगे, रीजन आपको समझ में आगे होगा, ठीक है बेटा। तो ये हमारे पास था बेसिसिटी, एमाइन की बेसिसिटी। Electronic effect के लिए आपसे इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज्यादा नहीं पूछ सकता वो, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास Dipole moment, ठीक है। Dipole moment वैसे आप केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हो, ठीक है, अब तो केमिकल बॉन्डिंग आपका हो भी गया है, तो ऑलमोस्ट मतलब हो गया है, उधर पढ़ ही लोगे, बट थोड़ा सा बता देता हूं। देखो क्या करना है आपको, अगर आपके पास देखो केस फर्स्ट, केस फर्स्ट क्या है हमारे पास, केस फर्स्ट है, देखो भाई क्या आएगा केस फर्स्ट, इस टाइप का रहेगा कुछ, सी एच, ये है सी डबल बॉन्ड सी, मान लो ऐसा कुछ है, सी डबल बॉन्ड सी, और इधर दे रखा है आपको जेड, और इधर दे रखा है जेड, इधर दे रखा है मान लो एच, और इधर क्या दे रखा है एच, ऐसा कुछ है, ठीक है भाई। और इधर क्या है हमारे पास सी डबल बॉन्ड सी, इधर हमारे पास जेड, इधर है जेड, ठीक है, इधर है हमारे पास एच, इधर है एच। ये वाली चीज वैसे मैंने आपको जीआई में भी बता दी थी, बट इधर देख लेते हैं। अब क्या हमारे पास जेड और जेड, अगर हमारे पास केस ये है कि जेड, अब देखो ये दोनों जेड क्या है, सेम है, तो इनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कार्बन से या तो ज्यादा होगी। देखो केस फर्स्ट यही है कि हमारे पास जो जेड और जेड है, ये जो ग्रुप है, इनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी या तो इससे ज्यादा हो इन कार्बन से, या तो ज्यादा हो या फिर कम हो, अलग अलग नहीं होनी चाहिए, अलग अलग नहीं होनी चाहिए। अलग अलग का मतलब क्या है कि ऐसा नहीं कि एक की ज्यादा है एक की कम है, ये नहीं होना चाहिए। ध्यान से लिख लेना ये बात, अपने नोट्स में कॉपी कर लेना कि जेड और जेड है, ये जो दो ग्रुप है जो एक दूसरे के अपोजिट लग रहे हैं और सेम लग रहे हैं, इनमें हमारे पास इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी या तो इस कार्बन से इन कार्बन से ज्यादा हो या कम हो। तो मैं मान के चल रहा हूं कि हमारे पास let जेड की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है कार्बन से, ठीक है। तो इस वाले केस में हमारे पास जो डायरेक्शन आएगी ये इधर होगी और ये इधर होगी, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। तो जो Dipole moment है जिसको हम म्यू से डिनोट करते हैं वो क्या हो जाएगा हमारे पास, जीरो। क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये क्या है हमारे पास, ट्रांस। क्या है, ट्रांस, ठीक है। और इधर क्या होगा हमारे पास, ये डायरेक्शन इधर आएगी, ये डायरेक्शन इधर आएगी। क्यों? क्योंकि अगर आपको पता होगा ये चीज तो पता होनी भी चाहिए, अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि जो Dipole moment की डायरेक्शन आती है, Dipole moment की जो डायरेक्शन आती है वो क्या होती है बेटा, जो डायरेक्शन होगी वो क्या होती है हमेशा, less electron negative to more electron negative. क्या होती है direction, less electron negative, less electron negative to more electron negative. ये आपको पता होना चाहिए बेटा, डायरेक्शन ही होगी। तो हमारे पास ये आया, ये आया, तो इनका कुछ रिजल्टेंट, अभी आप फिजिक्स में इतना तो पढ़ ही चुके हो, इधर की साइड आएगा, मतलब इधर जो म्यू आएगा, इधर जो म्यू आएगा वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा। ये हमारे पास कौन सी फॉर्म है, सिस फॉर्म। कौन सी फॉर्म है, सिस फॉर्म। तो इसका मतलब यह है कि अगर हमारे पास ऐसे ग्रुप हुए जिनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इन कार्बन से या तो ज्यादा है या कम है, दोनों की ज्यादा हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों की कम हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो उस वाले केस में हमारे पास जो Dipole moment आएगा तो म्यू सिस का Dipole moment ज्यादा होगा हमारे पास म्यू ट्रांस से। म्यू सिस का Dipole moment क्या होगा, म्यू ट्रांस से ज्यादा होगा। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? म्यू सिस का Dipole moment क्या है, म्यू ट्रांस से ज्यादा है, क्योंकि ये हमारे पास फाइनल है, ये फाइनल है कि ऊपर की साइड कुछ ना कुछ Dipole moment रहेगा। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन सा है हमारे पास, केस सेकंड। नेक्स्ट बात करें अब हम केस सेकंड, तो केस सेकंड क्या आएगा हमारे पास, केस सेकंड देखते हैं भाई। केस सेकंड है हमारे पास कि अगर मान लो ऐसे हुए सी डबल बॉन्ड सी, इधर मान लो हमारे पास दे दिया सी एच थ्री, इधर आ गया हमारे पास सी एल, ये एच और ये एच, ठीक है। एक तो ये है एच एच अपोजिट साइड है तो इसको क्या बोलेंगे, ट्रांस, इसमें तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इधर क्या हमारे पास सी डबल बॉन्ड सी, इधर क्या दे रखा है हमारे पास, ये मान लो सी एच थ्री है और इधर क्या है हमारे पास सी एल है, ठीक है। और इधर आ गया एच, इधर H, H H same side है, तो ये क्या हो गया हमारे पास सिस, ठीक है। ये हम जीआई में पढ़ चुके। अब क्या हमारे पास देखो सीएल और कार्बन में से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो डायरेक्शन ध्यान से देखेंगे हमारे पास डायरेक्शन इस टाइप से होगी, ठीक है। क्यों हुआ ऐसा, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की बात करूं तो मैं क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है इस कार्बन से, sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन से ज्यादा है, ये हमारे पास आ गया sp2 हाइब्रिडाइज, ठीक है। और दूसरी अगर मैं बात करूं इधर, तो इसकी डायरेक्शन भी क्या होगी, इधर होगी, मतलब इधर भी इधर हो रही है और इधर से भी इधर आ रहा है Dipole moment की डायरेक्शन। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दूसरी अगर मैं बात करूं इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की, तो कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज कार्बन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कम होती है electron negativity of sp2 hybridise carbon से। क्यों होता है? बताया था परसेंटेज एस कैरेक्टर से, पहले बता दिया, अभी तो आपने इनऑर्गेनिक में भी पढ़ लिया होगा, ठीक है। तो ये क्या होगा हमारे पास, परसेंटेज एस कैरेक्टर बढ़ रहा है, मतलब एस कहां रहता है, न्यूक्लियस के पास, तो न्यूक्लियस के पास जा रहे हैं। जैसे जैसे न्यूक्लियस के पास जाएंगे तो न्यूक्लियस की इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की टेंडेंसी क्या होती है बेटा, ज्यादा होती है। इस वजह से हमारे पास क्या होगा इधर, बताइए भाई, इसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है तो डायरेक्शन क्या रहेगी, इधर की साइड रहेगी, बिकॉज ये हमारे पास है sp2 हाइब्रिडाइज और ये हमारे पास है sp3 हाइब्रिडाइज, ठीक है। अभी तो आपको हाइब्रिडाइजेशन में भी मेरे हिसाब से तो कोई समस्या होनी नहीं चाहिए, बिकॉज आपके केमिकल बॉन्डिंग के लेक्चर हो चुके हैं और इतना तो मैंने भी पढ़ा दिया था आपको, ठीक है। हाँ भाई ये आ गया हमारे पास, तो इसका म्यू क्या रहेगा, इसका म्यू आ गया मान लो म्यू वन, क्या आ गया, म्यू वन कुछ, ठीक है। रिजल्टेंट डायरेक्शन कौन सी रहेगी हमारे पास, फाइनल डायरेक्शन रहेगी ये वाली, ये हमारे पास फाइनल आ गया इधर की साइड, क्लियर है बेटा। अब अगर हम बात करें, ठीक है, अब अगर हम बात करें इधर, तो इधर क्या होगा हमारे पास, Cl और C में से मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव ये होगा, Cl और C में से मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव Cl है, इन दोनों में से मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव कौन सा है, ये है, ठीक है। तो अब आपने इतना तो वेक्टर पढ़ ही लिया होगा कि एक वेक्टर इधर जा रहा है, ठीक है, और एक वेक्टर हमारे पास इधर आ रहा है, तो क्या होगा, इनका एक फैक्टर तो क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अरे बोलो भाई, एक फैक्टर कैंसिल आउट होगा, क्यों? क्योंकि ये इधर की साइड जा रहा है, ये ऊपर की साइड जा रहा है। तो इसका अगर मैं Dipole moment बोलूं म्यू टू, क्या बोले, म्यू टू, तो उस वाले केस में हमारे पास क्या होगा कि म्यू वन की वैल्यू, म्यू वन की वैल्यू क्या होगी, म्यू टू से ज्यादा होगी। म्यू वन की वैल्यू क्या होगी, म्यू टू से ज्यादा होगी। तो कुल मिला के बात यह है कि ये अलग अलग नेचर के आए जिनकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इन कार्बन से अलग है, मतलब एक की ज्यादा एक की कम, तो उस वाले केस में ट्रांस ज्यादा Dipole moment रखेगा किससे, सिस से, और अगर सेम टाइप के हैं तो फिर ट्रांस का Dipole moment तो ऑलमोस्ट जीरो होता है, आपको पता है, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास आ गया बेटा Electronic Effect के एप्लीकेशन वगैरह और सारी चीजें, ठीक है। चलिए भाई, ये वाला पॉइंट, मतलब ये वाला क्वेश्चन तो आपसे पूछा जाएगा तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब काफी अच्छे क्वेश्चन में काउंट होता है बेटा ये, ठीक है। तो मैं इधर लिख भी देता हूं इंपॉर्टेंट, ठीक है, अच्छे से देखेंगे ये सारी चीजें, ठीक है बेटा। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास Resonance, जिसका आपको बहुत बहुत टाइम से इंतजार था, तो वो हमारे पास आ चुका है। अब देखो Resonance क्या होता है, Resonance क्या होता है, ठीक है। तो Resonance हमारे पास क्या होता है कि मान लो अपने पास, देखो कोई भी एक मॉलिक्यूल है, कोई भी एक मॉलिक्यूल है तो उसको हमने उसकी एक स्ट्रक्चर देखी और उसके बेसिस पे हमने उसकी कुछ प्रॉपर्टीज डिस्क्राइब कर दी, ठीक है। अब हमने देखा कि उसकी कुछ अलग प्रॉपर्टीज भी है, मतलब मैंने क्या किया भाई, बेंजीन बनाया, मैंने क्या किया, बेंजीन बनाया, ठीक है। मैंने बनाया तो आपको भी बनाना पड़ेगा, तो ये मैंने बेंजीन बनाया भाई, ये हमने बेंजीन बना दिया, ये बेंजीन हो गया, क्लियर है भाई। तो इसको मैं ऐसे ही कार्बन की नंबरिंग कर रहा हूं, कहीं से भी कर सकते हो, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ठीक है। अब ये चीज मैंने आपको बताई थी कि कार्बन कार्बन जो डबल बॉन्ड होता है उसकी जो बॉन्ड लेंथ होती है वो होती है 1.34 एंगस्ट्रॉम। कितनी होती है? 1.34 एंगस्ट्रॉम, ठीक है। और कार्बन कार्बन जो सिंगल बॉन्ड होता है, कार्बन कार्बन जो सिंगल बॉन्ड होता है उसकी जो बॉन्ड लेंथ होती है वो होती है हमारे पास 1.54 एंगस्ट्रॉम, 1.54 एंगस्ट्रॉम। तो अभी बिल्कुल सिंपल सी बात कर रहा हूं। अब हमने देखा कि C1 C2 क्या है, सिंगल बॉन्ड है, C1 C2 क्या है, सिंगल बॉन्ड है, C3 C4 क्या है, सिंगल बॉन्ड है, C5 C6 क्या है, सिंगल बॉन्ड है। इनके बीच में सिंगल बॉन्ड है कार्बन कार्बन। तो अगर सिंगल बॉन्ड है तो इनकी बॉन्ड लेंथ कितनी होनी चाहिए थी, 1.54 एंगस्ट्रॉम होनी चाहिए भाई। इनकी बॉन्ड लेंथ क्या होनी चाहिए, 1.54 एंगस्ट्रॉम होनी चाहिए। बट प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास जो C1 C2 is equal to C2 sorry C3 C4 is equal to C3 C4 is equal to C5 C6, जो बॉन्ड लेंथ है वो ये तीनों नॉट इक्वल टू होता है किसके, 1.34 1.54 एंगस्ट्रॉम के। ये 1.54 एंगस्ट्रॉम नहीं होता है, तो ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया कि sir C one C C carbon carbon single bond, bond length हमें 1.54 एंगस्ट्रॉम होनी चाहिए भाई, ये बात हमने लिखा ही है। तो अब या तो ये बात रॉन्ग है या फिर इधर भैया कुछ ना कुछ जमेला है भाई, या तो ये लफड़ेबाज है या फिर हमने जो पहले अभी तक पढ़ा है वो रॉन्ग है। तो ये तो रॉन्ग नहीं है, ये ही लफड़ेबाज है, ये लफड़ेबाज है, ये अपना नेचर चेंज करता रहता है। एक बंदा गया, बोले कहां सिंगल बॉन्ड है, बोला ये रहा one two, carbon carbon one two three four five six. दूसरा बंदा गया, बोले कहां डबल बॉन्ड है, बोले वो बोल रहा था कि डबल बॉन्ड वन टू थ्री फोर और फाइव सिक्स के बीच में है। तो बोला कि अरे वो बेवकूफ है, आपसे झूठ बोल रहा था, मेरे पास तो डबल बॉन्ड जो है ना वो कहाँ है, वन टू के बीच में नहीं है, मतलब सिंगल बॉन्ड वन टू के बीच में नहीं है, कहाँ है, बताओ भाई। बोले सिंगल बॉन्ड तो टू थ्री में है, फोर फाइव में है और सिक्स वन में। तो लफड़ेबाज तो ये हुआ ना, ये लफड़ेबाज है हमारे पास, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि कुछ ऐसे कंपाउंड होते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज हम एक स्ट्रक्चर से नहीं बता सकते। ये क्या है हमारे पास? स्ट्रक्चर वन, ये हमारे पास है स्ट्रक्चर वन और ये हमारे पास है स्ट्रक्चर टू, और दोनों ही कंपाउंड सेम है। ये दोनों ही किसकी स्ट्रक्चर है बेटा? बेंजीन की स्ट्रक्चर है। किसकी स्ट्रक्चर है? बेंजीन की। तो कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज हम एक कंपाउंड, अच्छा ये बॉन्ड लेंथ इसमें क्या होता है, जो सी ये वन सिक्स वाली, फाइव फोर वाली और टू थ्री वाली की भी अगर मैं बात करूं तो इधर ये डबल बॉन्ड है, इधर क्या है बेटा? डबल बॉन्ड है। तो ये बॉन्ड लेंथ भी कितनी मिलती है हमें? वन पॉइंट थ्री नाइन एंगस्ट्रॉम। कितनी मिलती है बेटा? ये जो बॉन्ड लेंथ है हमारे पास, ये और ये सभी बॉन्ड लेंथ हमारे पास सेम मिलती है, और वो कितनी होती है बेटा? वन पॉइंट थ्री नाइन एंगस्ट्रॉम। कितनी होती है? वन पॉइंट थ्री नाइन के आसपास होती है। ये बॉन्ड लेंथ भी और ये भी, मतलब ना तो डबल बॉन्ड है और ना ही सिंगल बॉन्ड है, ना तो डबल बॉन्ड है ना सिंगल बॉन्ड है, और सभी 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 की सभी carbon carbon bond length same होती है वन पॉइंट थ्री नाइन एंगस्ट्रॉम। मतलब ना तो ये कंप्लीटली डबल बॉन्ड हुआ और ना ही ये कंप्लीटली सिंगल बॉन्ड हुआ। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे कंपाउंड को क्या सॉल्यूशन निकला भाई? तो बोले कि यार फिर क्या करे इसका, ये तो भाई झूठ बोल रहा है, तो इस बंदे का क्या किया जाए? बोले इसके लिए हम एक अलग से थ्योरी लेके आते हैं, अलग से रूल लेके आते हैं, जिसको हम बोलते हैं Resonance. जिसको हम क्या बोलते हैं? Resonance. बोले कि एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट होगा, ये एक हमारे पास हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट होगा जिसका मतलब रियल में एग्जिस्टेंस नहीं है, बट प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करने के लिए हम बताते हैं। तो क्या है हमारे पास Resonance? When a molecule और ion can't be represented by single Lewis structure. जब हम किसी कंपाउंड की कोई प्रॉपर्टी है या उस कंपाउंड को एक स्ट्रक्चर से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, can't be represented by single Lewis structure and more than one structures are required, more than one structures are required to represent all the properties of the molecule, then these structures are called, in structures को क्या बोलेंगे हम बेटा? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं बेटा? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। और इन सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को कंबाइन करके हम जो स्ट्रक्चर बनाते हैं वो क्या होता है बेटा? हाइब्रिड। देखो सबसे अच्छी चीज क्या होती है? हाइब्रिड। ठीक है, सबसे अच्छा क्या होता है? हाइब्रिड। आप तो बायोलॉजी वाले हो, सबको पता भी है। तो combined structure of all resonating structure is known as resonance hybrid. तो इन सभी स्ट्रक्चर्स का, किसी भी मॉलिक्यूल की जितनी भी हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहे हैं सबको कंबाइन करके ये बोले यार कुछ फाइनल बना दो एक कि कैसी होगी स्ट्रक्चर, उस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे बेटा? Resonance hybrid. और this phenomena is as Resonance या फिर कॉन्जुगेशन या फिर डीलोकलाइजेशन। ठीक है, तो पहली बात तो ये हुई कि क्या नीड हुई हमें Resonance की, ये आपको समझ में आना चाहिए कि भैया पढ़ क्यों रहे हैं, क्या समस्या आ गई कि हमें Resonance पढ़ना पड़ रहा है। तो समस्या बिल्कुल सिंपल सी है कि कुछ प्रॉपर, कुछ कंपाउंड्स ऐसे होते हैं जिनको हम एक स्ट्रक्चर से एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उनके लिए हमें एक से ज्यादा स्ट्रक्चर्स को ज्यादा स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करनी पड़ रही है, तो उन सभी स्ट्रक्चर्स को हम क्या बोलते हैं बेटा, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। और उन सभी स्ट्रक्चर को अगर कंबाइन करके एक फाइनल स्ट्रक्चर बनाई जाए तो उसको बोलते हैं Resonance हाइब्रिड। बात समझ में आ रही नहीं आ रही बेटा? ठीक है, नीड समझ में आ गया और ये भी समझ में आ गया कि Resonance Resonance होता क्या है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि हमारे पास आगे अगर बात करें क्या क्या पॉइंट है इसके। Various structures required are known as resonating structures, ये मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, कि जो स्ट्रक्चर्स रिक्वायर्ड होंगी जितनी भी हम बना रहे हैं उनको हम क्या बोलेंगे बेटा, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बोलेंगे, या फिर कैनोनिकल स्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं, या फिर हम क्या बोलते हैं कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर, क्योंकि इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स का, इन स्ट्रक्चर्स को ही कंट्रीब्यूट करके क्या बनाते हैं, Resonance हाइब्रिड। ठीक है, an intermediate structure somewhere between resonating structures is known as resonance hybrid. For example हमारे पास अगर मैं बात करूं तो देखो, ये हम एक स्ट्रक्चर बनाते हैं भाई, ये हो गई हमारे पास स्ट्रक्चर वन, ठीक है, और दूसरी स्ट्रक्चर बनाते हैं हम, ठीक है। अभी कैसे हो रहा है ये स्ट्रक्चर दूसरे में कैसे कन्वर्ट हो रही है ये अभी बाद में समझेंगे हम, बस अभी आप स्ट्रक्चर को देखें। ये हमारे पास है स्ट्रक्चर नंबर टू, ये क्या है हमारे पास स्ट्रक्चर नंबर टू, ठीक है, ये वन है और ये टू है, तो इन दोनों का कंबाइन स्ट्रक्चर हम बनाए, इनको क्या बोल रहे हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर या कैनोनिकल स्ट्रक्चर। और जो Resonance हाइब्रिड है हमारे पास वो कहाँ है, वो यहां है, कहां है, यहां। ये हमारे पास है Resonance हाइब्रिड, जिसमें अब देखो ये डबल बॉन्ड सभी जगह रोटेट हो रहा है, तो हम इसके लिए क्या करते हैं, ऐसे बना देते हैं कि ये डबल बॉन्ड सभी जगह है, तो ये हमारे पास आ गया, ये हमारे पास आ गया, ठीक है भाई, ये आ गया हमारे पास। अच्छा, इससे तो लाइन ही होती है ड्रॉ, ऐसे बना दो, या फिर डबल बॉन्ड कहाँ रोटेट हो रहा है बेटा, इधर पूरी रिंग में, तो ये हमने इस टाइप से बना दिया कि डबल बॉन्ड पूरी रिंग में रोटेट हो रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं, resonating structure, sorry resonance hybrid. ये क्या है बेटा हमारे पास, Resonance हाइब्रिड है। ये क्या है हमारे पास, Resonance हाइब्रिड।
क्लियर है? Resonating structure which contributes the most in resonance hybrid. अब देखो, बोले कि भाई बात समझ में आ गई सर, आपने बोला कि ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है या कैनोनिकल स्ट्रक्चर है और इनके कंट्रीब्यूशन से हमारे पास Resonance हाइब्रिड बन रहा है। बोले इतनी बात क्लियर है, बट हमें एक डाउट है। क्या डाउट है कि सर अगर मान लो कि हमारे पास ये दो स्ट्रक्चर है, तीन है, चार है, पांच है, जितनी भी स्ट्रक्चर है, क्या इनका कंट्रीब्यूशन, ये जो Resonance हाइब्रिड बन रहा है, क्या इसमें सेम होगा या अलग होगा? पहला क्वेश्चन। अगर सेम होगा तो क्यों होगा, अलग होगा तो क्यों होगा? दूसरा क्वेश्चन। अलग हुआ तो किसका ज्यादा होगा, किसका कम हुआ, ये कैसे पता लगेगा? तो तीन क्वेश्चन है हमारे पास, तो एक का आंसर तो अभी दे देते हैं। Resonating structures which contributes most in resonance hybrid, मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है, मतलब सब इक्वल तो नहीं कर रही, तो अलग अलग होगा पहली बात तो, ठीक है। Is known as its most contributing structure, ये हमारे पास मोस्ट कंट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर होगी, या फिर हम इसको बोल सकते हैं कि ये मोस्ट स्टेबल भी होगी। क्या होगी बेटा? मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी होगी। तो इससे हमें एक क्वेश्चन का आंसर और मिल गया है कि हमें अगर ये पता लगाना हो कि कौन सी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जिसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा होगा, तो सिंपल सी बात है भाई, जो सबसे ज्यादा स्टेबल है वो बोलेगी कि भाई हमारी चलेगी, तो उसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा होने वाला है किसमें? Resonance हाइब्रिड में, ठीक है। बोले सर बात तो ठीक है आपकी, और मतलब लॉजिक भी सही बैठ रहा है कि भाई जो ज्यादा स्टेबल है उसका कंट्रीब्यूशन ज्यादा हो गया, कोई समस्या नहीं है। बट सर आपने बोला, हमने मान लिया, अब आप ये बताइए कि अगर पेपर में आया, हमसे पूछा कि ये हमारे पास चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दे रखी है किसी कंपाउंड की, और इसमें से आपको बताना है कि किसका सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, तो आपने बता दिया मोस्ट मोस्ट स्टेबल जो होगी उसका सबसे ज्यादा है। तो अब हमें वहां तो ये तो दे ही नहीं दिया नहीं होगा कि सबसे स्टेबल कौन है, तो ये कैसे पता चलेगा कि कौन ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, कौन ज्यादा स्टेबल है? तो उसका आंसर सिंपल है, जिसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा है। और कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा किसका है? जो सबसे ज्यादा स्टेबल है। बोले सर मजाक नहीं, मजाक नहीं, बताइए। तो बेटा ये अभी हम पढ़ेंगे कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की स्टेबिलिटी कैसे देखनी है, ये वाला पॉइंट भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले हम Resonance पढ़ेंगे, फिर हम स्टेबिलिटी की बात करेंगे, ठीक है भाई। तो ये समझ में आ गया। तो इसका मतलब ये है कि सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स, जितनी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, जरूरी नहीं है कि उनका इक्वल कंट्रीब्यूशन हो। अगर सेम ही टाइप की, अगर उनकी स्टेबिलिटी सेम है, एग्जैक्टली इक्वल है, तो कंट्रीब्यूशन सबका सेम होगा। और अगर अलग अलग स्टेबिलिटी है तो उस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा होगा जो सबसे ज्यादा स्टेबल है। बात समझ में आ रही है बेटा? ठीक है।
Resonance hybrid is real. Resonance hybrid तो भैया एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है, but whereas resonating structures are hypothetical. जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है वो हाइपोथेटिकल होती है। मतलब क्या हुआ कि जैसा हम ये बनाते हैं ना, ये, ये भैया हाइपोथेटिकल है। एक्चुअल बेंजीन ये होता है हमारे पास, एक्चुअल बेंजीन ये होता है जिसमें डबल बॉन्ड इधर उधर सब जगह घूम रहा है। बात समझ में आ रही है बेटा? ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि अगर S O four two minus की अगर हम बात करें, देखो S double bond O, O minus, O minus और ये डबल बॉन्ड ओ, ये आप बनाते हो S O four two minus की स्ट्रक्चर आप बना तो देते हो, बट ये तो बेटा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। Resonance हाइब्रिड कहां है? Resonance हाइब्रिड इधर है। Resonance हाइब्रिड कहां है बेटा? इधर है। Resonance हाइब्रिड होता है हमारे पास। अभी मैं सिर्फ Resonance हाइब्रिड बनाऊंगा, क्यों आया ऐसा वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये आ गया हमारे पास, और इसमें ये पार्शियल डबल बॉन्ड, ये पार्शियल डबल बॉन्ड, ये पार्शियल डबल बॉन्ड और ये भी partial double bond. Dash dash का मतलब पार्शियल डबल बॉन्ड है। और जो ये नेगेटिव चार्ज उधर जो आपको माइनस वन दिख रहा था वो कितना आएगा? Minus half, minus half, minus half और ये माइनस हाफ। ये होता है हमारे पास Resonance हाइब्रिड। तो एक्चुअल में ये एग्जिस्ट करता है, ये नहीं करता, बट हम इसी को बना देते हैं जैसे बेंजीन को भी बनाते हैं, ठीक है भाई। ये आ गया दूसरा पॉइंट, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं ये वाला पॉइंट। तो क्या है कि each resonating structure contributes in proportion of its stability, कि जैसी स्टेबिलिटी होगी वैसा ही कंट्रीब्यूशन होगा। तो इधर हम लिख सकते हैं contribution, contribution in resonance hybrid directly proportional to stability of, stability of resonating structure, ठीक है। तो ये तो सिंपल सा लॉजिक भी यार, मतलब सिंपल ही बैठता है। क्या होता है, जैसे मान लो अगर अपन घर के डिसीजन लेते हैं तो घर के डिसीजन में भी हमारे पास किसकी चलती है, फाइनल डिसीजन मुखिया का ही चलता है, ठीक है। घर में जो मुखिया होता है उसी का फाइनल डिसीजन चलता है। और मुखिया जनरली क्या होता है, कौन होता है, जो मतलब इनकम का मेन सोर्स होता है मोस्टली, अभी तो यही होता है, ठीक है, पहले तो अपने बुजुर्ग ही होते थे, ठीक है, मोस्टली, बट अभी ऐसा होता है। तो सिंपल सा फंडा है, जो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा उसका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। तो घर का मुखिया भी वही होता है जिसके डिसीजन सबसे ज्यादा होते हैं, मतलब स्टेबल होता है, जिसके पास ज्ञान का भंडार है, उसके ही डिसीजन चलते हैं, फाइनल डिसीजन उसी का चलता है, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन उसी उसी के डिसीजन का माना जाता है, ठीक है। तो same contribution in resonance hybrid stability of resonating structure, जितनी ज्यादा जिस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी होगी उतना ज्यादा ही उसका कंट्रीब्यूशन होगा। बात समझ में आ गई बेटा? बिल्कुल सही है सर, ये बात हमें समझ में आ गई। अब हम देख लेते हैं कि Resonance होगा कहां कहां पर। कि सर ये बात तो समझ में आ गई, आपने बता दिया, अब आप हमें ये बताइए कि Resonance क्या हम सब जगह लगा सकते हैं क्या? सब जगह Resonance लगा सकते हैं क्या भाई? ठीक है, ये क्वेश्चन तो आता है कि हम सर सब जगह Resonance लगा सकते हैं कि जैसे मान लो आपने बेंजीन में लगाया, क्या हम साइक्लोहेक्सेन में Resonance लगा सकते हैं? क्या हम साइक्लोहेक्सेन में Resonance लगा सकते हैं? क्या हम साइक्लोब्यूटेन में Resonance लगा सकते हैं? तो हमारा आंसर आता है नो। तो सर अब हमें ये बताइए कि Resonance कहां लगेगा, क्यों लगेगा, ठीक है। तो वो बात करते हैं भाई हम। अब हम बात करते हैं कि कहां लगेगा, क्यों लगेगा। तो नेक्स्ट आता है हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Resonance. तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Resonance क्या है कि एटम्स पार्टिसिपेट इन Resonance, जो एटम्स Resonance में पार्टिसिपेट करते हैं must lie in same plane. वो क्या होने चाहिए बेटा? सेम प्लेन में होने चाहिए, अलग अलग प्लेन नहीं होना चाहिए। तो अगर मैं साइक्लोहेक्सेन की बात करूं तो सभी कार्बन एटम क्या होते हैं? sp3 hybridise. कौन से होते हैं? sp3 hybridise. तो सेम प्लेन में आएंगे ही नहीं, तो उधर इसलिए Resonance नहीं हो रहा। सिंपल सा आंसर मिल गया आपको एक, ठीक है। इट इज परमानेंट इफेक्ट, ये क्या होता है हमारे पास? परमानेंट इफेक्ट होता है, क्योंकि Resonance ऐसा तो है नहीं कि भाई कुछ चला गया। ये हमारे पास बेंजीन है, बेंजीन में हमने Resonance पढ़ा, या फिर SO4 2- में Resonance पढ़ा। अब जब तक SO4 2- रहेगा Resonance रहेगा, जब तक SO4 2- रहेगा तब तक Resonance रहेगा। अब SO4 2- ही नहीं है तो फिर क्या मतलब है, ठीक है। बात समझ में आ रही है बेटा? तो ये क्या होता है हमारे पास? परमानेंट इफेक्ट है, SO4 2- कहीं जाने वाला नहीं है, ठीक है, तो Resonance भी कहीं जाने वाला नहीं है, ठीक है बेटा, कंजुगेशन कहीं नहीं जाएगा। Resonance involves delocalization of lone pair. Resonance में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है? अब देखो दूसरा आंसर मिलता है कि साइक्लोहेक्सेन Resonance में पार्टिसिपेट क्यों नहीं करता है। Resonance involves delocalization of lone pair. Lone pair का डीलोकलाइज हो सकते हैं, डीलोकलाइज मतलब जो एक जगह नहीं रुकते, मतलब आप जैसे लोग, ठीक है, अगर आपको बोल दे कि एक जगह रुकना है तो आप कहां रुकोगे, आप तो इधर उधर घूमने से मतलब, ठीक है, तो वही वाली बात है। तो resonance involves delocalization of lone pair, ठीक है, डी लोन पेयर क्या होते हैं? नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, और पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं बेटा? पाई इलेक्ट्रॉन। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है not sigma bonded electron. Sigma bonded electron का कोई लेना देना नहीं होता है। और अगर हम बात करें साइक्लोहेक्सेन की, उसमें सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड है, कोई भी लोन पेयर नहीं होता, कोई भी पाई बॉन्ड नहीं होता, इसलिए उधर Resonance नहीं होता है। बात समझ में आ रही है बेटा? तो resonance involves delocalization of lone pair. और भी होते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी आता है हमारे पास, ठीक है, और वैकेंट ऑर्बिटल भी हो सकता है, तो अभी डिटेल में पढ़ेंगे हम, ठीक है।
Resonance exist only on paper, paper पे एग्जिस्ट है, इधर हमारे पास बोर्ड पे एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, स्क्रीन पर, ठीक है, आपके नोटबुक में है तो पेपर पे एग्जिस्ट करेगा, बट एक्चुअल में नहीं करता है, मतलब ये हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट होता है, इसका एक्सपेरिमेंट नहीं दिख सकता आपको कि हाँ भाई देखो ये बेंजीन है और इसमें बॉन्ड ऐसे रोटेट हो रहा है, वो सारी चीजें हमें दिखती नहीं है, हमें सिर्फ Resonance हाइब्रिड दिखेगा। हम सिर्फ ये देख सकते हैं कि कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ 1.39 एंगस्ट्रॉम आ रही है, जो ना तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की है और ना ही कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की है। इसका मतलब कुछ हुआ होगा, वो सोच के हमने बताया कि क्या हुआ होगा, Resonance हो रहा है जिसकी वजह से सारी चीज हो रही है। तो ये एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है जो पेपर पर एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट देखते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आर इमेजिनरी। ये हम बात कर चुके हैं कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सारी क्या होती है, इमेजिनरी होती है, बट Resonance हाइब्रिड रियल में एग्जिस्ट करता है। It is intramolecular process not intermolecular process. ये पॉइंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। Resonance ऐसा नहीं है कि भाई दूसरे मॉलिक्यूल में हो जाएगा, Resonance सिर्फ अपने ही मॉलिक्यूल में होगा, खुद के मॉलिक्यूल में हो सकता है, बाहर वाले मॉलिक्यूल में नहीं होगा। तो अगर मैं इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, ठीक है, इसके अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो देखो जैसे हमारे पास ये है कि C H three C double bond O और ये आ गया हमारे पास एच, और इधर क्या है बेटा हमारे पास, मान लो एच प्लस आया, ठीक है, या फिर मान लो हमारे पास क्या है बेटा एच प्लस आया, ठीक है। अब ये एच प्लस ने इसको इलेक्ट्रॉन दे दिए, सॉरी एच प्लस ने नहीं, ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन है तो ऑक्सीजन ने किसको इलेक्ट्रॉन दे दिए, इसको दे दिए। तो हमारे पास क्या बन गया, C H three C double bond O H plus, ये आ गया हमारे पास, ठीक है। तो इसने क्या किया, लोन पेयर ट्रांसफर हुए, लोन पेयर इन्वॉल्व हुए ना, तो ये हमारे पास Resonance है क्या, नहीं, ये Resonance नहीं है, नॉट Resonance, ये Resonance नहीं है बेटा, इंट्रामोलिकुलर होता है। जैसे बेंजीन की हम बात कर रहे थे तो बेंजीन बेंजीन में हो रहा है, ऐसा नहीं कि कहीं भी घुमा रहे। जैसे हमारे पास ये है एसओ फोर टू माइनस, तो एसओ फोर टू माइनस में ही Resonance होगा, एसओ फोर टू माइनस में ही Resonance होगा। जैसे अगर मैं इसकी आपको स्ट्रक्चर बनाना चाहूं तो इधर ही देखो बेंजीन की, हमारे पास ये स्ट्रक्चर है, तो इसमें जो Resonance हो रहा है, ये बॉन्ड इधर रोटेट हुआ, ये फिर इधर रोटेट हुआ, ये फिर इधर रोटेट हुआ, तो ये विद इन मॉलिक्यूल हो रहा है, बाहर से थोड़ी कोई दूसरा मॉलिक्यूल थोड़ी ना आ रहा है भाई, बात समझ में आ रही नहीं आ रही। तो जो Resonance होता है वो इंट्रामोलिकुलर होता है, इंटरमोलिकुलर नहीं होता। ये अपने घर की बात घर तक ही रखते हैं, बाहर नहीं रखते, बाहर नहीं करते बेटा, ठीक है। शोर शराबा का कोई मतलब नहीं, इनको खुद से कर लेते हैं सारी रिएक्शन वगैरह, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट है हमारे पास, in resonance position of atoms can't be change. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जैसे मान लो कि अगर मैं बात करूं, इसके एग्जांपल की अगर हम बात करें तो हमारे पास है C H three C double bond O C H three, और इसी सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूले का एक कंपाउंड और भी हमारे पास C H three C H O H C H three C O H double bond C H two. तो अगर आपसे पूछे कि क्या ये Resonance है, आपसे अगर कोई पूछे कि क्या ये Resonance है, तो आपका आंसर आना चाहिए नहीं, ये दोनों Resonance नहीं है, ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें हमारे पास क्या है बेटा, तीन हाइड्रोजन थे इधर इस कार्बन के पास, इधर कितने रह गए, दो, इधर क्या हुआ है, एक हाइड्रोजन इधर आया है, तो एटम की पोजीशन क्या हो गई, change. P O S I T I O N, position of hydrogen change. So these are, these are not resonating structures, not resonating structures. तो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। बात समझ में आ रही है बेटा, क्लियर है पॉइंट? ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास, in different resonating structure charge must be conserve. Charge हमेशा हमारे पास क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा बेटा, ठीक है। And total number of electrons must remain same. Total number of electron भी सेम रहेंगे, क्योंकि अगर total number of electron change हुए तो चार्ज चेंज होगा, तो वो तो दोनों साइमल्टेनियस बात है, ठीक है। अगर ये होगा तभी ये पॉसिबल है, ये होगा तभी ये पॉसिबल है। तो ना तो इलेक्ट्रॉन चेंज होंगे ना ही हमारे पास चार्ज चेंज होगा। ध्यान रखना, मैंने चार्ज बोला है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि अगर इसमें एक स्ट्रक्चर है जो हमारे पास नॉन पोलर है, दूसरी स्ट्रक्चर है जिनमें हमने प्लस और माइनस बना दिया, ठीक है, तो वो दोनों अगर प्लस और माइनस, जितना प्लस है उतना ही माइनस है, तो टोटल चार्ज तो सेम ही हुआ ना बेटा। अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि हमारे पास क्या होता है बेटा कि अगर एक नॉन पोलर है तो दूसरी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी नॉन पोलर होगी, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। इस वर्ड को अच्छे से समझेंगे बेटा कि टोटल चार्ज बोला है उसने, charge must be conserve, charge conserve रहेगा, ऐसा नहीं बोल रहा कि नॉन पोलर है तो नॉन पोलर रहेगा, पोलर है तो पोलर रहेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है, the resonating structure must have same number of paired and unpaired electron. जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमारे पास रहेगी उसमें number of paired electron, same number of paired and unpaired electron होंगे। क्या होंगे बेटा? Same number of paired and unpaired electron रहेंगे, अलग अलग नहीं होगा। तो इसमें अगर हम बात करें, जैसे फॉर एग्जांपल सिंपल सी बात करते हैं, मान लो हमारे पास क्या है, C H three C double bond O C H three. देखो बिल्कुल सिंपल सी बात कर रहा हूं, ये है हमारे पास। अब इसकी अगर मेरे को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनानी है तो इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बिल्कुल सिंपल है, कुछ नहीं करना आपको, बॉन्ड को ब्रेक करना है बस। क्या करना है बेटा, बॉन्ड को ब्रेक करना है। तो मैं बॉन्ड को ब्रेक कैसे करता हूं, या इसकी जगह मान लो एन एच टू लगा दूं मैं, और अच्छे आपको जिससे चीजें और क्लियर लगे। ये मैंने लगा दिया, येलो कलर से लगाता हूं, नहीं तो बोलोगे सर एन एच टू में क्या खास है कि आपने इसका कलर चेंज कर दिया। तो सबसे पहले ऑक्सीजन और ना, देखो अब ये ध्यान से सुन लेना जो मैं इधर बोल रहा हूं, कार्बन और ऑक्सीजन पाई बॉन्ड है इधर, तो ये बॉन्ड पाई बॉन्ड ब्रेक होता है इजीली, ठीक है, पाई बॉन्ड वीक होता है। तो जब कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड ब्रेक होगा तो हमारे पास ये पॉइंट नोट कर लेना कि इधर मैं बता देता हूं, इसमें भी आपको डाउट होता है, बाद में आप पूछोगे कि सर ये क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है। तो अगर हमारे पास ये मान लो ए डबल बॉन्ड बी है, क्या है, ए डबल बॉन्ड बी है, और मैं मान के चल रहा हूं कि बी की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है ए की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी से, तो अब इस बॉन्ड को ब्रेक करने के मेरे पास दो ऑप्शन है। एक फर्स्ट है मेरे पास कि ए डबल बॉन्ड बी है, तो इसको मैंने कैसे ब्रेक किया, इस टाइप से, और हमारे पास जो कंपाउंड बना वो क्या बना, ए के ऊपर आया प्लस और बी के ऊपर आया माइनस। एक तो ये पॉसिबिलिटी है, क्लियर है। दूसरा क्या है हमारे पास, दूसरा है ए डबल बॉन्ड बी, तो इधर ये बॉन्ड ऐसे रोटेट हुआ, तो इधर हमारे पास क्या बनेगा, ए माइनस बन गया और बी के ऊपर क्या आ गया, प्लस आ गया, ठीक है। अब रोटेशन कोई एक ही तरीके से होगा तो कैसे हो सकता है, तो अब ए और बी में से मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव कौन है, बी। तो अगर बी मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है तो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन किधर जाएंगे, बी की साइड जाने चाहिए। तो जिस साइड ये एरो होता है वो इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा है, तो ए और बी में से कौन इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा, बी। क्यों, क्योंकि बी की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है, तो बी के ऊपर क्या आएगा बेटा, इधर नेगेटिव। तो ये नेगेटिव चार्ज बिल्कुल सही है, मतलब ये सही है, ये रॉन्ग है। तो अब आपको ये डाउट बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि सर ये जो डबल बॉन्ड है इसका रोटेशन समझ में नहीं आता है। तो रोटेशन बिल्कुल सिंपल है, जो मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है उसकी साइड बॉन्ड जाएगा, उसकी साइड बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जाएंगे। क्लियर है बेटा? तो ये बॉन्ड का रोटेशन बिल्कुल सिंपल है, तो हमने बॉन्ड का रोटेशन ऐसे किया, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बीच में ऐसा एरो लगता है, तो ये बनाया, तो हमने क्या बना बेटा, ये हमारे पास सी एच थ्री सी, अब इसका इलेक्ट्रॉन चला गया तो इसके ऊपर आ गया प्लस, ओ के ऊपर आ गया नेगेटिव, ठीक है, और इधर हमारे पास एन एच टू, क्या है, एन एच टू। नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर है, नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर है। अब देखो हमारे पास और भी एक स्ट्रक्चर बन सकती है इसकी, क्या बनेगी, इधर क्या है? प्लस, इधर क्या है? लोन पेयर। तो प्लस और लोन पेयर क्या बना लेते हैं? बॉन्ड। देखो अब केमिकल बॉन्डिंग आप पढ़ चुके हो, तो सिंपल सा फंडा होता है, उसमें क्या होता है कि बॉन्ड बनाने के लिए, बॉन्ड बनाने के लिए क्या चाहिए हमें? दो ऑर्बिटल चाहिए और दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। बॉन्ड बनाने के लिए दो ऑर्बिटल चाहिए और दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। नॉर्मल बॉन्ड की बात कर रहा हूं मैं। तो हमारे पास ये लोन पेयर है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन है इसमें, बिल्कुल सही है, और ये एक ऑर्बिटल में ही होंगे, बिल्कुल, और ये दूसरा प्लस है, मतलब ये वैकेंट ऑर्बिटल है। तो मेरे पास दो ऑर्बिटल आ गए, दो इलेक्ट्रॉन आ गए, तो इनके बीच में बन जाएगा बॉन्ड। तो हमारे पास आएगा C H three C O के ऊपर चार्ज है नेगेटिव, और इधर आ गया हमारे पास double bond N H two. अब ये दोनों इस बॉन्ड में, ये जो हमारे पास एक्स्ट्रा बॉन्ड बना है, इसमें जो दोनों इलेक्ट्रॉन गए हैं वो किसके गए बेटा? नाइट्रोजन के। तो इसके ऊपर आएगा प्लस चार्ज। क्या आएगा? प्लस चार्ज, क्योंकि भाई ये बताएगा ना, इसने बताया हमारे पास कि दोनों इलेक्ट्रॉन किसके गए हैं? इसके, नाइट्रोजन के। तो बोले कि मैं बता, भाई ये बॉन्ड बन गया। अब अगर बाहर का आदमी आके पूछे कि यार ये बॉन्ड है तो इसमें तो दोनों की इक्वल शेयरिंग होगी, तो ये तो नाइट्रोजन के साथ गलत बात हो गई ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो नाइट्रोजन ने दिए दोनों। तो बोले कि ना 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 ऐसा नहीं चलेगा। तो इसने कार्बन से बोला कि मैं बॉन्ड बना तो लूंगा, बट मैं बताऊंगा कि दोनों की शेयरिंग, जो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों मेरे हैं, जो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों मेरे हैं, ठीक है, इसलिए ऐसा नहीं होगा कि भैया हम बताए नहीं, तो इसलिए पॉजिटिव चार्ज ये कैरी करेगा। क्लियर है बेटा, ये बात बिल्कुल समझ में आई। तो ये पॉजिटिव चार्ज कैरी करेगा, तो हमारे पास ये आ गया, ठीक है, तो ये पॉइंट आ गया। अब देखो, अब हम बात कर रहे थे कि हमारे पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में चार्ज कंजर्व होना चाहिए। ये कैसा है हमारे पास? न्यूट्रल। कैसा है बेटा? न्यूट्रल। क्या ये भी न्यूट्रल है? बिल्कुल न्यूट्रल है। प्लस और माइनस, टोटल क्या है? टोटल चार्ज तो न्यूट्रल ही है। टोटल चार्ज क्या है? ये भी न्यूट्रल बोलेंगे हम इसको। टोटल चार्ज की बात कर रहा हूं, प्लस माइनस जीरो हो गया, इधर भी प्लस माइनस जीरो हो गया, ये भी न्यूट्रल है। तो टोटल चार्ज कंजर्व है। ना तो रिएक्शन से इलेक्ट्रॉन बाहर गए, इस कंपाउंड से बाहर तो नहीं गया कोई भी इलेक्ट्रॉन, नहीं गया, अंदर भी नहीं गया, कोई भी नहीं गया। अब आपको जो एक डाउट आएगा, जिन बच्चों ने ध्यान नहीं दिया होगा मे बी, उनको एक डाउट आ सकता है कि सर जो आप बोल रहे थे कि same number of paired and unpaired electron रहेंगे, इसमें सर हमें डाउट है, इसमें सर हमें डाउट है, इसका हमें कैसे पता चलेगा कि same number of paired electron है या नहीं है। देखो सर इधर क्या है हमारे पास, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर थे, नाइट्रोजन के पास कितने लोन पेयर थे? एक लोन पेयर है। तो सर इधर हमारे पास तीन लोन पेयर है इस वाले कंपाउंड में। तो हमारे पास देखो, इस वाले कंपाउंड में अगर हम देखें तो सर हमारे पास कितने लोन पेयर, अब देखो फिर से एक दो और एक बेटा ये तीन लोन पेयर अभी भी आगे, एक दो तीन और एक चार, सर चार लोन पेयर हो गए। तो आप तो बोल रहे थे कि number of paired electron and unpaired electron same रहते हैं, इधर तो सर अलग हो गए, तो बेटा सेम ही है।
सेम ही है। मैंने बोला है पेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इसमें मैंने कहीं भी ऐसा नहीं बोला कि लोन पेयर सेम रहेंगे। पेयर्ड इलेक्ट्रॉन में हमारे पास दोनों आते हैं। पेयर्ड इलेक्ट्रॉन में हमारे पास सम ऑफ, इधर लिख भी देता हूं मैं, किसी बंधु को यह समस्या बहुत सताएगी, हमें पता है, ठीक है, आपको बहुत सताएगी ये समस्या। समस्या क्या है कि पेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या है, तो मैं इधर लिख देता हूं सम ऑफ बीपी मतलब बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, और एलपी, अब इसको क्या लिखोगे सर, बॉइलिंग पॉइंट तो नहीं है, तो बीपी मतलब है बेटा bond pair plus lone pair. तो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब ये कि बॉन्ड पेयर और लोन पेयर का सम देखो वो इक्वल रहेगा। तो हमारे पास इधर जो ये पाई बॉन्ड था, तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन थे वो बॉन्ड पेयर थे, तो वो बस इधर लोन पेयर की फॉर्म में आ गए, लोन पेयर की फॉर्म में आ गए। तो number of paired electron unpaired electron अभी भी सेम है, पहले भी सेम थे, ठीक है बेटा। तो ये हमारे पास करेक्टरिस्टिक था। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास the energy of resonating structure is almost same, almost same होती है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, ठीक है। इक्वल होना जरूरी नहीं है एग्जैक्टली इक्वल, क्योंकि अगर एग्जैक्टली इक्वल हुई तो, तो फिर सभी का कंट्रीब्यूशन भी सेम होगा, ठीक है भाई। तो उसके साथ आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि सर आपने बोला था कि उस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा होता है जो सबसे ज्यादा स्टेबल है, और आप बोल रहे हो इक्वल है, तो सेम नहीं बोला मैंने, ऑलमोस्ट सेम बोला है, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है resonance hybrid is formed by contribution of all resonating structure, ठीक है। जो पॉइंट हम बता चुके हैं वही आया है। Most stable resonating structure contributes maximum to the resonance hybrid, बिल्कुल सही बात है। And least stable contributes minimum, यही तो बोला था हमने कि जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जितनी ज्यादा स्टेबल होगी उसका कंट्रीब्यूशन Resonance हाइब्रिड में फाइनल स्ट्रक्चर में उतना ही ज्यादा होगा, और जो लीस्ट स्टेबल है उसका उतना ही कम होगा, ठीक है भाई। तो ये आ गया हमारे पास। अब हम बात करेंगे टाइप ऑफ Resonance की। किसकी बात करेंगे? टाइप ऑफ Resonance की, ठीक है भाई। तो अब हमारे पास टाइप्स ऑफ Resonance. तो टाइप्स ऑफ Resonance की अगर हम बात करें तो फर्स्ट है हमारे पास when double bond is in conjugation with positive charge और वेकेंट पी ऑर्बिटल, ठीक है। अब एक चीज समझना, जब कभी भी मैं कंजुगेशन वर्ड बोलूं, ठीक है, जब कभी भी मैं कंजुगेशन वर्ड बोलूं, इसका मतलब अल्टरनेट पोजीशन पर है। अल्टरनेट पोजीशन का मतलब क्या होगा कि जिन दो के बीच में मैं कंजुगेशन बोल रहा हूं, कि अगर मैं वर्ड यूज कर रहा हूं डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में, या फिर मैं ऐसा बोल रहा हूं कि डबल बॉन्ड के साथ लोन पेयर कंजुगेशन में है, या फिर मैं ऐसा बोल रहा हूं कि डबल बॉन्ड के साथ पॉजिटिव चार्ज कंजुगेशन में, अगर ऐसा यूज कर रहा हूं, इसका मतलब यह है कि उनके बीच में एक सिग्मा बॉन्ड है, ओनली एक सिग्मा बॉन्ड रहेगा, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, when double bond is in conjugation with positive charge, positive charge बोल दो या फिर वेकेंट पी ऑर्बिटल या वेकेंट ऑर्बिटल बोल दो, ठीक है भाई।
जब डबल बॉन्ड और पॉजिटिव चार्ज कंजुगेशन में मतलब क्या हुआ, इनके बीच में एक सिग्मा बॉन्ड होना चाहिए, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, इधर पॉजिटिव सिंगल डबल बॉन्ड, इसका मतलब कंजुगेशन में है ये। तो दो कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर्स के बीच में कैसा एरो आता है हमारे पास, ये एरो आएगा, ठीक है। दो कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर्स के बीच में हमारे पास ये एरो आ गया, ठीक है भाई। अब देखो होगा क्या, अब बिल्कुल सिंपल सा दिमाग लगाएंगे, इधर क्या है प्लस, तो इस कार्बन के पास कौन सा चार्ज आना चाहिए कि बॉन्ड बन जाए? सर प्लस और माइनस में ही बॉन्ड बनेगा, प्लस प्लस में तो बॉन्ड बनेगा नहीं। अरे ऑब्वियस सी बात है, सेम चार्ज में थोड़ी ना बन जाएगा। तो इसलिए इस बॉन्ड पर क्या आएगा बेटा हमारे पास, ये बॉन्ड ऐसे रोटेट होगा, ठीक है, ये बॉन्ड ऐसे रोटेट होगा। अब एक डाउट और आता है, सर आपने बॉन्ड रोटेशन बताया, मैं इधर की साइड बताया था अभी कि ए डबल बॉन्ड बी वाला जो बताया था कि बी अगर मोर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है तभी उधर की साइड जाएगा। सर इधर तो दोनों कार्बन है, इधर ऐसे क्यों रोटेट किया? तो बेटा ये है ना, इसकी भी तो चलेगी यार भाई, इधर प्लस है, इस भाई साहब को बॉन्ड बनाना है, क्यों? क्योंकि ये स्टेबल होना चाहता है, क्योंकि अगर इसका चार्ज का मैग्नीट्यूड कम हो जाए तो ये स्टेबल हो जाए, तो इसको प्लस है इसके पास, तो इसको बॉन्ड बनाना है, इसको चाहिए इलेक्ट्रॉन, तो ये इस कार्बन से बोलता है कि भैया इलेक्ट्रॉन मिल सकते हैं क्या? बोले यार पड़ोसी से बात करता हूं। इसने पड़ोसी से बात की कि यार ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन मेरे को मिल सकते हैं क्या, किसी का भला करना है। बोले हाँ ठीक है यार, कोई दिक्कत नहीं, कर सकते हैं अपन, भाई बंदी वाली बात है, ठीक है। तो इधर क्या हुआ, ये हमारे पास बनेगा बेटा C H two, C H two single bond C H single bond C H two. और अब देखो भाई इधर क्या बना है, प्लस, इधर क्या है माइनस, प्लस माइनस क्या बन जाएगा बॉन्ड, तो ये हमारे पास एक बॉन्ड बन गया, ठीक है। और इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कार्बन के पास गए तो इधर इसके पास कुछ भी नहीं आया, तो इधर प्लस, ये बताएगा तो सही ना कि मैंने इलेक्ट्रॉन दिए, ये बताएगा तो सही ना मैंने इलेक्ट्रॉन दिए। तो अब हुआ क्या है एक्चुअल में, इधर हुआ क्या है भाई, देखो ये हमारे पास अगर इसको आप ऑर्बिटल से देखना चाहे तो देखो ये है सी एच टू, ठीक है, और ये इस टाइप से इसका वैकेंट ऑर्बिटल था, ये इस टाइप से इसका वैकेंट ऑर्बिटल था, ये हमारे पास सी एच और ये सी एच टू, ठीक है। पाई बॉन्ड को मैं कैसे बना रहा हूं, पाई बॉन्ड को मैंने बनाया इस टाइप से, ये इन दोनों में पाई बॉन्ड है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर है, ठीक है। इसके ऊपर कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, तो ये इस चीज को अट्रैक्ट करेगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ये क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो ये इस चीज को अट्रैक्ट कर रहा है, क्या कर रहा है भाई, अट्रैक्ट कर रहा है। तो अट्रैक्ट करने के बाद में जब हमारे पास इधर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनी तो इसने इसको अट्रैक्ट कर लिया है, और अभी क्या हो गया हमारे पास, C H two C H C H two, ठीक है। और इधर क्या आ गया अब हमारे पास, वन टू थ्री, तो अभी बॉन्ड बन गया है इधर, और इधर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो अब इधर अट्रैक्शन होगा, अब ये इधर अट्रैक्शन होगा, मतलब ये पॉजिटिव चार्ज कभी इस पर और कभी इस पर। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो अब याद करो, जब मैंने Resonance की कंडीशन लिखाई थी आपको, तब मैंने बताया था कि जिनमें कंजुगेशन हो रहा है वो पैरेलल सेम प्लेन में होने चाहिए। भाई ये सेम प्लेन में होने चाहिए ना, अगर इस टाइप से नहीं हुए, ठीक है, अगर ये इस टाइप से नहीं हुए तो इधर कंजुगेशन पॉसिबल नहीं होगा। एक सेकंड रुकना, आपको समझाता हूं मैं, ठीक है। अगर ये एक दूसरे के पैरेलल नहीं हुए ऑर्बिटल्स तो कंजुगेशन होगा क्या? नहीं होगा। कंजुगेशन होगा क्या? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई? देखो बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। देखो हमारे पास ये ऑर्बिटल्स, अभी ये ऑर्बिटल्स ऐसे हैं, ये ऑर्बिटल्स ऐसे हैं, पैरेलल पैरेलल है, और तीसरा भी इनके पैरेलल है भाई, जो तीसरा ऑर्बिटल है ये दो ऐसे पैरेलल और तीसरा भी ऐसे पैरेलल है। बात समझ में आ रही है? तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अट्रैक्ट कर पा रहा है। अब अगर मान लो इसका लोब ये है, इसका लोब ये है, और अगर ये ऐसे हो जाते, अगर ये इस प्लेन में नहीं रहता दूसरे प्लेन में परपेंडिकुलर हो जाते, अब ये इसको अट्रैक्ट नहीं कर पाता, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर ट्रांसफर नहीं हो सकती, इसलिए हम बोलते हैं कि सेम प्लेन में होना जरूरी है। बात समझ में नहीं आई बेटा? ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास। तो अगर आप इनका Resonance हाइब्रिड बनाना चाहो, क्या बनाना चाहो बेटा? Resonance हाइब्रिड अगर आप इसका बनाना चाहो तो Resonance हाइब्रिड किस टाइप का बनेगा? देखो ये हमारे पास सी एच टू है, इधर सिंगल बॉन्ड सी एच, इधर सिंगल बॉन्ड सी एच टू। ये बॉन्ड तो ऐसे है जो हमेशा है, ये बॉन्ड ऐसे है जो हमेशा है, ठीक है। उसके बाद क्या हो रहा है, कभी डबल बॉन्ड इधर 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 है, मतलब पार्शियल डबल बॉन्ड है, तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड आ गया है। और जो पॉजिटिव चार्ज वो कहां कहां घूम रहा है, इधर भी है इधर भी है, टोटल चार्ज तो एक ही है, इसका मतलब प्लस हाफ इसके ऊपर आएगा और प्लस हाफ इसके ऊपर आएगा। सर इसको क्यों नहीं दिया इस कार्बन के ऊपर? क्योंकि जो इनकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है उसमें इस कार्बन के ऊपर बॉन्ड मतलब चार्ज आ ही नहीं रहा है, इसलिए इसको नहीं दिया है, ठीक है। तो ये है हमारे पास Resonance जो कि स्टेबलाइज करता है। कैसे स्टेबल हुआ अब ये? मैग्नीट्यूड कितना था? प्लस, भाई एक कार्बन के ऊपर प्लस था तो ये बहुत ज्यादा अनस्टेबल था। अभी क्या है, इसके ऊपर प्लस हाफ है, प्लस हाफ है, तो पहले से तो ज्यादा स्टेबल है, अभी पहले से तो ज्यादा स्टेबल है भाई, कुछ दिन तो काम चला सकते हैं। बात समझ में आ रही नहीं आ रही बेटा? तो इस टाइप से Resonance स्टेबल करता है। तो अगर हमारे पास पॉजिटिव चार्ज डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में हो, कंजुगेशन का मतलब बीच में एक सिग्मा बॉन्ड, ठीक है, अल्टरनेट पोजीशन पे अगर दोनों हो तो उसको हम बोलते हैं double bond conjugation with pi vacant orbital और पॉजिटिव चार्ज। क्लियर है बेटा? एक टाइप हो गया हमारे पास। नेक्स्ट बात करते हैं, When double bond is in conjugation with, when double bond is in conjugation with double bond, ठीक है। अब आप खुद करोगे बेटा जल्दी जल्दी, ठीक है, फास्ट फास्ट करेंगे अब थोड़ा, ठीक है। डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड के साथ कंजुगेशन में हो रहा है नहीं हो रहा कंजुगेशन? सर इधर डबल है, सिंगल डबल कंजुगेशन है सर, अल्टरनेट पोजीशन है, double single double alternate position है, तो इधर कंजुगेशन हो रहा है, तो क्या बन जाएगा हमारे पास? देखो भाई ये हमने कराया कंजुगेशन, तो क्या बनेगा? अब देखो ये बॉन्ड कैसे भी रोटेट कर लो, तो मैं इसको ऐसे रोटेट कर देता हूं, मान लो उल्टा भी रोटेट कर सकते थे, कोई समस्या नहीं है, क्योंकि अभी ऐसा नहीं है कि इसके पास क्या है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि न्यूट्रल है, ठीक है। बट ऐसे ही रोटेशन ज्यादा सही है, क्यों है वो भी हम बात करेंगे या हम बात कर चुके हैं, ऐसा भी बोल सकता है, क्योंकि अगर मैंने ऐसे रोटेट किया है, ध्यान से समझना, ऐसे रोटेट किया है तो इस कार्बन के ऊपर क्या आएगा, प्लस चार्ज बना देते हैं हम, सी एच टू, इधर आ गया माइनस सी एच, इधर आ गया प्लस, और इधर आ गया C H double bond C H two, ठीक है, ये बन गया हमारे पास। एक बंदा ये भी बोल सकता है कि सर आपने ऐसे रोटेट किया, इसको उल्टा रोटेट कर सकते हैं ऐसे, तो उस वाले केस में हमारे पास क्या बनेगा, सी एच टू पर आ गया प्लस, सी एच के ऊपर आया minus, C H double bond C H two, ये आ गया, ठीक है। अब देखो पहली बात तो ये कि हमारे पास अब ये जो नेगेटिव चार्ज है टू डिग्री है, और इधर जो नेगेटिव चार्ज आया वो कितने पर आया, वन डिग्री पर। तो हम स्टेबिलिटी पढ़ चुके हैं कि टू डिग्री पर एनायन मतलब नेगेटिव चार्ज अनस्टेबल होता है कंपेयर टू वन डिग्री के, इसलिए बॉन्ड हमने ऐसे ब्रेक किया था, ठीक है भाई। अरे बात समझ में आ गई? तो ये हमारे पास बॉन्ड के ब्रेकिंग हो गई है। अब इसके बाद क्या हुआ, अब देखो आगे कंजुगेशन हो रहा है क्या, बिल्कुल हो रहा है। कैसे, ये plus single double bond, plus single double bond, तो क्या बनेगा इधर, ये मैंने आपको एक एक स्टेप में ब्रेक करके बता रहा हूं इसलिए, अदरवाइज मैं डायरेक्टली अभी वाली स्ट्रक्चर बना सकता था जो अभी बनेगी। तो क्या बना इधर, ये बने सर सी एच टू, इधर तो माइनस है, इधर आया सी एच, तो अब इधर प्लस है, सिंगल डबल बॉन्ड कंजुगेशन हो रहा है सर, तो अगर इधर इसके पास प्लस है तो इसके पास में कौन सा चार्ज आना चाहिए सर, नेगेटिव आएगा, तो ये बॉन्ड कैसे रोटेट होगा, ऐसे। अब प्लस माइनस में क्या बन जाएगा, बॉन्ड, प्लस माइनस में क्या बन जाएगा, बॉन्ड। तो ये आ गया हमारे पास सी एच और ये आ गया सी एच टू प्लस, क्या आ गया सी एच टू प्लस। तो अब अगर देखें हम तो क्या बना बेटा, ये इधर डबल बॉन्ड बना, बढ़िया वाला, बोलो भाई क्लियर है, ये क्या बन गया हमारे पास, डबल बॉन्ड बन गया। देखो जो कंडीशन थी कि हमेशा चा, जो चार्ज है वो टोटल क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। इधर कितना है, न्यूट्रल, ये न्यूट्रल है, इधर भी प्लस माइनस न्यूट्रल है, इधर भी प्लस माइनस न्यूट्रल है, तो ये हमारे पास चार्ज का सेग्रीगेशन हो रहा है। अब अगर इसका Resonance हाइब्रिड बनाओगे आप, इसका Resonance हाइब्रिड बनाओगे तो क्या बनेगा, देखो सी एच टू C H C H और इधर क्या बन जाएगा हमारे पास सी एच टू, ठीक है। पार्शियल डबल बॉन्ड कहां कहां घूम रहा है बताइए भाई, डबल बॉन्ड कहां घूम रहा है सर? इधर है, इधर है और इधर भी है, तीनों जगह। तो डबल बॉन्ड इधर है, इधर है, इधर है। बात समझ में आ गई बेटा? और क्या हो रहा है हमारे पास सर? इसके ऊपर नेगेटिव और इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव। क्लियर है भाई? इसके ऊपर नेगेटिव, इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव। अब देखो ध्यान से समझेंगे हम ये बात। ये अगर मेरे से पूछे कि ये कार्बन कार्बन क्या है, सिंगल बॉन्ड है, तो इसके बॉन्ड स्ट्रेंथ सिंगल बॉन्ड वाली होनी चाहिए। बट एक्चुअल में ये कंपाउंड ऐसे थोड़ी एग्जिस्ट कर रहा है, क्योंकि ये तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तो एक्चुअल में एग्जिस्ट करती नहीं है। कौन करता है? ये करता है हाइब्रिड। तो इसका मतलब ये सिंगल बॉन्ड नहीं है, इसमें क्या है, पार्शियल डबल बॉन्ड के करेक्टर है। क्या है बेटा? पार्शियल डबल बॉन्ड के करेक्टर है, ठीक है। तो ये चीजें हैं जो पूछी जा सकती है, पार्शियल डबल बॉन्ड, ठीक है। और साथ ही साथ में ये कंप्लीट डबल बॉन्ड नहीं है, ये कंप्लीट डबल बॉन्ड नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि सर ये डबल बॉन्ड से वीक रहेगा और ये सिंगल बॉन्ड से स्ट्रॉन्ग रहेगा। और जैसे हम स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं उसके अपोजिट क्या हो जाएगी हमारी बॉन्ड लेंथ, क्योंकि अगर कोई दो लोगों में बॉन्ड जितनी स्ट्रेंथ है, बॉन्ड स्ट्रेंथ मतलब उनकी बॉन्डिंग जितनी ज्यादा अच्छी है, डिस्टेंस उतनी कम होगी। कॉमन सेंस वाली बात है। बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया सेकंड वाला। अब अगर हम बात करें बेंजीन में भी तो यही कंजुगेशन मिलता है हमें। देखो बेंजीन में भी देख लो, देख लो अब बेंजीन भी देख लो भाई, एक दो तीन चार। देखो डबल बॉन्ड में ऐसे लगा रहा हूं, मान लो इधर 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 लगाया, कहीं से भी स्टार्ट कर दो, इधर से स्टार्ट किया तो ये बॉन्ड सेम रहेंगे, इधर क्या आ गया प्लस, इधर आ गया माइनस, ठीक है। अब इधर अगर प्लस आया है तो ये बॉन्ड ऐसे रोटेट करेंगे, तो इधर क्या बन जाएगा, प्लस माइनस में बॉन्ड बन गया, इधर आ गया हमारे पास प्लस और इधर ये, और इधर आ गया हमारे पास माइनस, ठीक है। अब क्या होगा, फिर से ये बॉन्ड ऐसे रोटेट होगा, तो क्या बन जाएगा हमारे पास, इधर ये है पहले से प्लस माइनस बॉन्ड बन गया, ठीक है, प्लस माइनस क्या बन गया, बॉन्ड बन गया, और इधर प्लस बनेगा इधर माइनस बनेगा, तो अभी मैं ऐसे ही रख रहा हूं, ये प्लस ये माइनस। अब क्या होगा, प्लस माइनस में भी इधर बॉन्ड बन जाएगा, प्लस माइनस में भी क्या हो जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा। क्लियर है भाई? ज्यादा गंदा हो गया, ठीक है, ये ठीक है, काम चलेगा। <laughs> गायब। हाँ भाई क्लियर है? तो बेंजीन में कैसे Resonance होता है समझ में आ गया? तो ये आ गया हमारे पास, इधर डबल बॉन्ड है, इधर डबल बॉन्ड है, इधर डबल बॉन्ड आ गया। क्लियर है? तो बॉन्ड की रोटेशन चेंज हो गई है। ये क्या है? Resonance in benzene, resonance in benzene. Clear है भाई? क्यों हुआ ये? क्योंकि ये double bond alternate position, double single double single double single double. बात समझ में आ गई बेटा? नेक्स्ट चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? नेक्स्ट है conjugation of, conjugation of double bond with lone pair. Double bond का कंजुगेशन किसके साथ? लोन पेयर के साथ। तो इसका मतलब क्या हुआ सर? डबल बॉन्ड और लोन पेयर अल्टरनेट पोजीशन पर होने चाहिए। तो देखा हमने डबल सिंगल लोन पेयर, बिल्कुल कंजुगेशन हो रहा है सर। तो हम करेंगे भाई इधर कंजुगेशन, ये हमने कंजुगेशन किया तो क्या बनेगा इधर हमारे पास बेंजीन बनानी है हमें, तो मैं बेंजीन एक बार बना लेता हूं एक साथ, ठीक है। तो इधर हम बेंजीन बना लेते हैं, लास्ट है ये ट्राई, नहीं तो अदरवाइज फिर हम अपनी बेंजीन ही बनाएंगे। तो देखो बेंजीन बनाते हैं, ठीक है, ये हो गया हमारे पास। अब देखो डबल सिंगल लोन पेयर, तो अब इधर क्या है? लोन पेयर। लोन पेयर मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन है उधर, हमें क्या चाहिए? Positive charge. भाई इलेक्ट्रॉन के पास इलेक्ट्रॉन तो जाएगा नहीं, अगर आपने ऐसे रोटेट कर दिया, इधर ऐसे रोटेट कर दिया, इधर माइनस, सॉरी इधर माइनस और इधर भी क्या है? लोन पेयर, वो भी क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन। तो electron electron negative negative repulsion लगेगा, बॉन्ड तो बनेगा नहीं, उल्टा काम और हो जाएगा, ठीक है भाई। तो ये बॉन्ड ऐसे रोटेट नहीं होगा, हमारे पास बॉन्ड का रोटेशन कैसा होगा? ये सर बॉन्ड का रोटेशन होगा इस टाइप से। क्लियर है भाई? तो इधर हमारे पास बनेगा तो क्या बना इधर, ये आ गया हमारे पास नेगेटिव, इधर आ गया हमारे पास एन नाइट्रोजन और इसने बॉन्ड बना लिया, तो ये आ गया हमारे पास डबल बॉन्ड नाइट्रोजन एच और इधर एच, या फिर NH2 लिख देता हूं मैं इसको, ये NH2 और इधर आएगा पॉजिटिव। सर पॉजिटिव क्यों आया? पॉजिटिव क्यों आया? दो तरीके से समझ सकते हो। एक तो ये कि ये हमारे पास न्यूट्रल था, तो अगर मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहा हूं तो इधर भी न्यूट्रल होना चाहिए, प्लस और माइनस न्यूट्रल हो गया, ठीक है, बाकी बॉन्ड एज it is, ठीक है। दूसरा आप ऐसे समझो, एक्चुअल में क्या है कि भाई ये जो बॉन्ड बना है हमारे पास, ये जो दूसरा पाई बॉन्ड, ये जो पाई बॉन्ड बना है, इसमें इलेक्ट्रॉन किसके हैं? इधर तो सिर्फ पॉजिटिव चार्ज था, इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के हैं, दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के हैं, तो वो बताएगा कि भैया हमने इलेक्ट्रॉन दिए हैं, तो हमें बताने तो दो एटलीस्ट कि दोनों इलेक्ट्रॉन मेरे हैं, ठीक है। तो ये समाज को बताएगा कि दोनों इलेक्ट्रॉन भैया हम दे रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या आया है? पॉजिटिव चार्ज, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट बात करते हैं अब हम।
नेक्स्ट क्या होगा हमारे पास, अब देखो ये जो नेगेटिव चार्ज है कंजुगेशन में है क्या किसी के साथ, ये जो नेगेटिव चार्ज है किसी के साथ कंजुगेशन में है क्या, बिल्कुल सर है। किसके साथ सर, नेगेटिव के अल्टरनेट पोजीशन पर डबल बॉन्ड आ रहा है। नेगेटिव के अल्टरनेट पोजीशन पर क्या आ रहा है, डबल बॉन्ड, मतलब ये बॉन्ड कैसे रोटेट होगा, ऐसे। ऐसे क्यों हुआ, क्योंकि माइनस के पास में क्या आना चाहिए, प्लस। तो इधर आ गया हमारे पास डबल बॉन्ड, ये एज इट इज रहेंगे एन एच टू, और इधर है हमारे पास प्लस, और बाकी जैसे भी है इधर आ गया नेगेटिव, और ये क्लियर है भाई। नेक्स्ट बात करें, फिर नेगेटिव कंजुगेशन में क्या, बिल्कुल सर नेगेटिव फिर से कंजुगेशन में, तो क्या बन जाएगा इधर, ये माइनस सिंगल डबल, तो इधर से ये बॉन्ड ऐसे रोटेट होगा फिर से, तो क्या बन गया बेटा, इधर बना रहा हूं मैं, ये बना हमारे पास, ठीक है। इधर डबल माइनस प्लस, इधर डबल, इधर आ गया minus, double bond N H two plus. अब क्या हो रहा है, माइनस सिंगल डबल, तो ये बॉन्ड कैसे रोटेट होगा, ऐसे। अब इस नाइट्रोजन पर क्या आएगा, माइनस, पहले से क्या है प्लस, तो इसका चार्ज तो खत्म हो गया, इसका चार्ज तो क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा भाई, इसकी कहानी खत्म हो चुकी है। ये आ गया हमारे पास, तो अब बेंजीन बना हमारे पास, ये बना बेंजीन, ठीक है। बॉन्ड कैसे हुआ, ये एज इट इज, ये एज इट इज, इधर आएगा प्लस माइनस डबल बॉन्ड आ गया, और ये आ गया हमारे पास एन एच टू, क्या हुआ, एन एच टू, वापिस से लोन पेयर है। क्लियर है भाई, क्योंकि ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन आए तो इलेक्ट्रॉन भी लेके आए नेगेटिव चार्ज के साथ, तो पॉजिटिव नेगेटिव तो न्यूट्रल हो गया, लोन पेयर के लोन पेयर है भाई। बात समझ में आ गई बेटा। तो ये हमारे पास, अब जब इसका Resonance हाइब्रिड आप बनाओगे, ठीक है, इसका अगर आप Resonance हाइब्रिड बनाते हो तो Resonance हाइब्रिड को स्क्वायर ब्रैकेट में बनाते हैं बेटा, इसलिए मैं स्क्वायर ब्रैकेट लगा रहा हूं इधर। तो क्या हो रहा है हमारे पास, देखो इधर पार्शियल नेगेटिव, ठीक है, वन बाई थ्री भी लिख सकते हो लिखना चाहो तो, तो मैं वन बाई थ्री लिख देता हूं, minus one by three, minus one by three और माइनस वन बाई थ्री, ठीक है, बात समझ में आई। और इधर क्या हो रहा है बेटा हमारे पास, ये है एन एच टू, इधर आ रहा है प्लस, इधर क्या आ रहा है हमारे पास प्लस, ठीक है, क्योंकि अगर मैं minus one by three, minus one by three, minus one by three, total neutral था तो इधर प्लस लिखूंगा, ठीक है, और अगर माइनस डेल्टा लिखता तो इधर मैं प्लस डेल्टा लिख देता। अब ये आ गया हमारे पास, इधर नेगेटिव चार्ज आ रहा है, ये मैंने क्यों लिखा, क्योंकि देखो माइनस माइनस और माइनस, तो एक माइनस तीन जगह जा रहा है, तो एक जगह कंट्रीब्यूशन कितना हुआ, माइनस वन बाई थ्री, एक ही जगह कंट्रीब्यूशन कितना हुआ, माइनस वन बाई थ्री, ठीक है। और डबल बॉन्ड तो सभी जगह घूम रहा है, डबल बॉन्ड सभी जगह घूम रहा है, तो डबल बॉन्ड इधर भी है, ये वाला बॉन्ड भी क्या है, पार्शियल डबल बॉन्ड है, और ये बॉन्ड भी कैसे है, सभी जगह घूम रहा है तो ऐसे आ जाएगा। क्लियर है भाई? तो ये हमारे पास आ गया, ठीक है। तो अब हुआ क्या कि ये हमारे पास जो रिंग न्यूट्रल थी, ध्यान से समझना, ये रिंग जो न्यूट्रल थी, न्यूट्रल है इधर, तो इस नाइट्रोजन ने क्या किया, रिंग पर नेगेटिव चार्ज जनरेट कर दिया है। मतलब अगर मेरे पास ये ओनली ऐसे होती, NH2 नहीं होता और एक में NH2 होता, तो पॉजिटिव चार्ज उस रिंग में ज्यादा जाता जिसमें हमारे पास NH2 है। ये बात हम आगे भी करेंगे, क्यों? क्योंकि NH2 की वजह से रिंग पर नेगेटिव चार्ज आ रहा है और अब पॉजिटिव को ज्यादा अट्रैक्ट करेगा। क्लियर है बेटा? तो ये हमारे पास हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें बेटा, नेक्स्ट कंजुगेशन है conjugation of double bond with free radical. तो इधर हमारे पास फ्री रेडिकल मतलब एक इलेक्ट्रॉन है, क्या है, एक इलेक्ट्रॉन। कंजुगेशन में है क्या ये? बिल्कुल कंजुगेशन में है सर, ये बिल्कुल कंजुगेशन में है। तो अगर ये कंजुगेशन में है, कैसे पता लगा सर? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एक, सिंगल डबल बॉन्ड, ठीक है। तो अब इसको बॉन्ड बनाने के लिए एक, भाई इसने बोला कि इलेक्ट्रॉन तो है मेरे पास, मेरे को एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए, ठीक है। तो अगर ये पहले तो ऐसे आ रहा था दो इलेक्ट्रॉन लेके, ये एरो से समझना, इस एरो का मतलब बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है। तो ये जैसे ही दो इलेक्ट्रॉन लेके आया, इसने मना कर दिया कि भैया ऐसे नहीं चलेगा क्योंकि हमारे पास ऑर्बिटल एक ही है, तो दो इलेक्ट्रॉन तो नहीं हो पाएंगे। तो उसने बोला कि ठीक है, क्या करे, बोले यार एक इलेक्ट्रॉन ला सकता है क्या? तो इसने इस सी एच टू को बोला कि यार मैं मेरा इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा हूं। बोला ठीक है ले जा, कोई दिक्कत नहीं। तो इसने एक इलेक्ट्रॉन अपना लिया और ये अपना इलेक्ट्रॉन लेके चला गया इस टाइप से। क्लियर है बेटा? तो हमारे पास क्या बन जाएगा, सी एच टू, इधर फ्री रेडिकल सी एच, और इधर एक एक इलेक्ट्रॉन मिलके क्या बना लेंगे, बॉन्ड। ये बन गया बॉन्ड, ये आ गया सी एच टू। क्लियर है बेटा? तो ये हमारे पास कंजुगेशन हो गया। इनका भी Resonance हाइब्रिड बनाओगे तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड का कैरेक्टर है इसमें, इसमें पार्शियल सिंगल, मतलब ये भी पार्शियल डबल बॉन्ड है, कंप्लीट डबल बॉन्ड नहीं है। क्लियर है बेटा? ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, when double bond, sorry, when lone pair is in conjugation with vacant orbital, जब हमारे पास लोन पेयर किसके साथ कंजुगेशन में हो बेटा, वे लोन पेयर किसके साथ कंजुगेशन में हो, वेकेंट ऑर्बिटल। वेकेंट ऑर्बिटल मतलब क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज अगर किसी ऑर्बिटल के पास है, इसका मतलब वेकेंट ऑर्बिटल है, ठीक है। तो अब देखो इधर plus single lone pair conjugation में है, बिल्कुल कंजुगेशन में। तो प्लस वाले को क्या चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन, प्लस वाले को क्या चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन। तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है तो ये हेल्प कर देगा पड़ोसी की। तो ये आ गया सी एच टू, इधर आ गया हमारे पास सी एच, और इधर आ गया डबल बॉन्ड एन एच टू। अब इसने हेल्प तो कर दी है, बट इसमें दोनों इलेक्ट्रॉन किसके आए, ये जो बॉन्ड बना है इसमें दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन के, ये बताएगा समाज को, बिल्कुल बताना पड़ेगा। तो इसलिए कौन सा चार्ज आ जाएगा इधर, पॉजिटिव। कौन सा चार्ज आ जाएगा बेटा, पॉजिटिव। तो ये हमारे पास रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन गई। क्लियर है? Resonance हाइब्रिड बना सकते हो, कोई समस्या नहीं है।
ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें इधर देखो तो ये ऑक्सीजन के पास दो दो लोन पेयर है, ऑक्सीजन के पास दो दो लोन पेयर है बेटा, तो ये दो लोन पेयर है, एक सिंगल बॉन्ड है, तो हमें तो एक ही लोन पेयर चाहिए। कंजुगेशन में है क्या? बिल्कुल sir, plus single lone pair, plus single lone pair, तो इधर बॉन्ड बन जाएगा, ये ओ, ये आ गया डबल बॉन्ड, और ये ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन दिए तो इधर प्लस, बाकी लोन पेयर। ठीक है, बात समझ में आ गई? क्या सर ऐसा हमेशा होगा? ठीक है, हाँ होगा बिल्कुल, बट अगर मान लो ऐसा नहीं होगा कि केमिस्ट्री फेल हो जाए, रूल चेंज नहीं होगा केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री का क्या रूल है भाई? केमिस्ट्री का रूल ये है कि अगर मान लो हमारे पास कहीं पे ऐसा आ गया, कैसा, ऐसा, ऐसा कैसा बताओ भाई, ऐसा ऐसा, कि अगर मान लो कहीं पर ये कंपाउंड आपको मिलेगा बेटा, ये कंपाउंड आपको मिलेगा, इसलिए मैं बता रहा हूं NH3 के पास क्या है, इधर पॉजिटिव चार्ज, ये कंपाउंड मिल गया आपको, और इसमें क्या हुआ, plus single double bond, plus single double bond, conjugation में है, बिल्कुल सर कंजुगेशन में है, तो हम क्या करेंगे, Resonance करेंगे, Resonance करेंगे बेटा। ठीक है, तो अब Resonance किया तो इधर प्लस सिंगल डबल बॉन्ड है, तो इधर आना चाहिए नेगेटिव, तो ये बॉन्ड ऐसे रोटेट होगा और हमारे पास रिंग बन गई, ये ये हमारे पास रिंग बन गई बेटा। ठीक है, तो इधर आ गया नेगेटिव चार्ज आएगा प्लस, ये आ गया प्लस, इधर आ गया डबल बॉन्ड, ये नाइट्रोजन एच एच और ये एच। अब इसके ऊपर पॉजिटिव रहेगा क्या? नहीं। नेगेटिव रहेगा क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि <coughs> इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन मिल गए ना भाई, इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन इधर ही तो मिले। बात समझ में आ रही है बेटा? तो ये आ गया हमारे पास। अब देखो ध्यान से, क्या अच्छा बाकी के बॉन्ड हम एज इट इज बना देते हैं। ये क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है? नहीं, नॉट पॉसिबल. तो इधर कोई Resonance नहीं हो रहा है, no resonance with NH3 group, with NH3 plus group. ठीक है, NH3 प्लस ग्रुप के साथ कोई Resonance नहीं हो रहा है, रिंग में हो रहा है अंदर, बट NH3 प्लस के साथ नहीं हो रहा। सर क्यों, रूल क्यों चेंज कर रहे हो? रूल मैं चेंज नहीं कर रहा हूं, आप लोग कर रहे हो, अलग केमिस्ट्री बनाने का सोच रहे हो। अलग केमिस्ट्री क्या है कि भैया नाइट्रोजन की जो औकात है ना, वो कभी नहीं भूलता है वो। ठीक है, नाइट्रोजन की औकात है मैक्सिमम चार बॉन्ड बनाने की। नाइट्रोजन के पास क्या होता है बेटा, अगर नाइट्रोजन की वैलेंस सेल की बात करूं, नाइट्रोजन की जो वैलेंस सेल है, ठीक है, वैलेंस सेल की अगर हम बात करें तो क्या आएगी बेटा, वैलेंस सेल है इसकी कौन सी, Two S plus two P, ये हमारे पास वैलेंस ऑर्बिटल है। टू एस में कितना होता है? एक ऑर्बिटल। पी में कितने होते हैं? तीन ऑर्बिटल। तो वन प्लस थ्री मतलब मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकता है। ये मैक्सिमम वैलेंसी है इसकी, maximum valency, maximum number of bonds लिख देता हूं मैं आपको। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? मतलब इससे ज्यादा बॉन्ड नहीं बना सकता। ये आप ऑलरेडी केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हो, बट फिर से बता रहा हूं कि नाइट्रोजन मैक्सिमम कितने बॉन्ड बना सकता है? एक एस का, तीन पी में, तो टोटल चार ऑर्बिटल ही होते हैं उसके पास वैलेंस सेल में, इसलिए वो उनको यूज करके चार ही बना सकता है। टू डी भैया कोई ऑर्बिटल नहीं होता है। डी कहां से स्टार्ट होता है? थ्री डी से। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? इसलिए मैक्सिमम कितने बॉन्ड बनेंगे? चार। और इधर इस भाई साहब ने कितने बॉन्ड बना रखे हैं? पांच बॉन्ड। कितना हो रखे हैं? पांच। तो ये पेंटावेलेंट हो रखा है भैया, ये काम नहीं चलेगा। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? पेंटावेलेंट हो रखा है, तो इधर Resonance नहीं है, ये रॉन्ग है। बात समझ में आ रही नहीं आ रही बेटा? तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा, ठीक है। तो ये मैंने बनाए स्टार, जो कि आपको घर पे ट्राई नहीं करना है, because ये आपसे बनेगा नहीं। क्यों? क्योंकि ऐसे नहीं, हल्के में नहीं लेना है इसको बेटा, ये ऐसे नहीं बनाए, बहुत प्रॉपर तरीके से बनाया है। इसमें जो आपको गैप दिख रहे हैं ना, ठीक है, कितने गैप है आप बताओ, आप देख के बताओ इस वाले स्टार में कितने गैप है। आपको लगेगा one two three four five, five लग रहा है, सिक्स है बेटा। देखो एक स्टार, दो तीन चार पांच, एक इधर वाले में भी थोड़ा सा गैप है अगर आप देखोगे, और उसका जो डायमेंशन है वो प्रॉपर तरीके से बनाया गया है, वो आप नहीं बना सकते, ठीक है। तो ये ट्राई भी नहीं करना है घर पे, ठीक है। चलो भाई, ये टाइम लेवा हो सकता है। क्या हो सकता है? टाइम लेवा, आपका टाइम वेस्ट कर देगा, आउटपुट कुछ आएगा नहीं, ठीक है। जैसे जान लेवा होता है वैसे क्या होगा बेटा, ये टाइम लेवा। चलो लास्ट टाइप है हमारे पास कंजुगेशन का, डी ऑर्बिटल Resonance. ये आपको बहुत ज्यादा तो नहीं मिलेगा, बट जहां कहीं भी मिला वो खतरनाक क्वेश्चन होगा, मतलब बहुत अच्छे क्वालिटी का क्वेश्चन होगा। क्या होता है d orbital resonance? When negative charge is directly attach with atom having vacant d orbital. ये डी भैया स्मॉल आएगा, ये डी कैसा आएगा? स्मॉल वाले डी आएंगे भैया, ये कैपिटल डी कब से आने लगा, ठीक है।
देखो मैं बिल्कुल स्लो स्लो पढ़ा रहा हूं, इसके बाद हम इस स्पीड में नहीं रह पाएंगे, तो मैं अभी इसलिए पढ़ा रहा हूं because ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीजें समझ में आएगी तो आगे मैं स्पीड बढ़ा सकता हूं, बट अगर यही समझ में नहीं आएगा तो फिर आगे तो साफ ही हो जाएगा, इसलिए मैं टाइम दे रहा हूं इधर आराम से। क्या दे रखा है, negative charge directly attach with atom having vacant d orbital. ध्यान रखना ओनली डी ऑर्बिटल की बात नहीं कर रहा मैं, वैकेंट डी ऑर्बिटल होना चाहिए, then d orbital delocalization takes place. तो अब देखो हमारे पास ये सी एच टू माइनस है, तो ये क्या हो गया हमारे पास, लोन पेयर है, मतलब इलेक्ट्रॉन है इधर, ठीक है। और इसके पास अगर हम क्लोरीन के पास देखें तो क्लोरीन के पास इधर नो डाउट लोन पेयर है, ठीक है, ये लोन पेयर है, बट ये जो लोन पेयर है ये तो कौन से है बेटा, थ्री पी में है। लोन पेयर किसमें है, थ्री पी में। और जो थ्री डी है वो तो क्या है इसका वैकेंट है। इसको नीचे लिखो क्या, या ठीक है रहने दो इधर ही। थ्री डी क्या है इसका, वैकेंट है, तो इसके थ्री डी में तो इलेक्ट्रॉन जा ही सकते हैं, किसमें जा सकते हैं, थ्री डी में, तो उसकी वजह से इधर Resonance होगा बेटा। क्या होगा, उसकी वजह से इधर Resonance होगा। तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे सकता है, ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको दे सकता है, और ये वैकेंट ऑर्बिटल प्रोवाइड कराएगा कौन सा, डी वाला। तो ये आ गया C H two double bond C L, और इधर आ जाएगा माइनस, because ये इधर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, ये इधर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो दोनों इलेक्ट्रॉन इसी के हैं, तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, प्लस। इसके पास कौन सा चार्ज आएगा, प्लस। तो प्लस माइनस हो जाएगा न्यूट्रल, और क्लोरीन इलेक्ट्रॉन ले रहा है इसलिए इसके ऊपर कौन सा आएगा, नेगेटिव। बात समझ में आ रही नहीं आ रही बेटा? तो ये हमारे पास हो गया डी ऑर्बिटल Resonance. क्लियर है बेटा, क्लियर है बात, बात समझ में नहीं आई? तो ये हमारे पास हो गया डी ऑर्बिटल Resonance, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया टाइप ऑफ Resonance. क्या हो गया बेटा, टाइप ऑफ Resonance, ठीक है। तो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं, तो ये, ये Resonance पॉसिबल है। अब हम बात करते हैं कि सर हमने इतने टाइप के Resonance पढ़े, क्या सभी इक्वल है, क्या सभी इक्वल है या फिर किसी एक को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी? तो वो अगर हम बात करें तो देखो कॉमन सेंस की बात है बिल्कुल, ठीक है। ये हमारे पास नोट पॉइंट है कि आयोनिक कंजुगेशन ज्यादा अच्छा होता है लोन पेयर कंजुगेशन से, ठीक है। आयोनिक कंजुगेशन ज्यादा अच्छा होता है किससे, लोन पेयर कंजुगेशन से, और लोन पेयर कंजुगेशन ज्यादा अच्छा होता है पाई बॉन्ड कंजुगेशन से। किससे होता है, पाई बॉन्ड कंजुगेशन से। देखो ऐसा क्यों हो रहा है, ये इधर इलेक्ट्रॉन देने वाला कौन है, नाइट्रोजन, तो इधर ये माइनस है और इधर प्लस है, ठीक है। तो माइनस प्लस बॉन्ड बना लेंगे इजीली, कोई समस्या नहीं है। माइनस प्लस ने इधर बॉन्ड बना लिया, ये क्या बन गया हमारे पास, N H double bond C H two. क्या बन गया बेटा, N H double bond C H two. अब हम इधर बात करें तो इधर क्या है, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है और कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, तो lone pair single positive conjugation में अल्टरनेट पोजीशन, इधर भी बॉन्ड बन जाएगा, तो ये बन गया N H two double bond C H two, और इधर क्या आ गया प्लस चार्ज, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन यही ले रहा है।
ठीक है, इधर भी प्लस चार्ज आएगा वो न्यूट्रल हो जाएगा, और इसने इलेक्ट्रॉन लिए तो वो भी क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। इधर अगर हम बात करें तो इस वाले केस में क्या होगा हमारे पास, इधर भी ये कंजुगेशन में है, बिल्कुल कंजुगेशन हो रहा है बेटा। ये क्या है, डबल सिंगल लोन पेयर, तो इधर से ये बॉन्ड ऐसे rotate, sorry double single positive charge, तो ये बना हमारे पास सी एच टू, इधर आ गया प्लस, ये बना C H double bond C H two. अब मैं बोल रहा हूं कि सबसे अच्छा पहले वाला है, दो तरीके से समझ सकते हो। एक तो ये कि इसमें देखो चार्ज था वो खत्म हो गया, ठीक है, या फिर देखो सिंपल समझो, देने वाले कौन है, इलेक्ट्रॉन देने वाले कौन है, इधर एन एच माइनस, इधर N H two lone pair, और इधर जा रहे हैं बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो एन एच के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मतलब एक्स्ट्रा पैसे पड़े हुए हैं, तो कार्बन इलेक्ट्रॉन लेने गया, पैसे लेने गया, बोले भैया पैसे दे सकते हो क्या, तो इसने सोचा यार अपने पास भी तो एक्स्ट्रा ही पड़े, दे देते हैं, इसने दे दिए, ठीक है भाई, इसने दे दिए तो कोई समस्या नहीं आई। अब इस नाइट्रोजन के पास गया, इसके पास भी लोन पेयर, बोला है तो सही, है तो सही, बट काम तो नहीं आ रहे अपने भाई, है तो सही मतलब अभी अपन को जरूरत नहीं है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है बट अभी अपन को जरूरत नहीं है, तो ये भी दे देगा इलेक्ट्रॉन, बट इससे तो इजीली नहीं देगा भाई, इसके पास तो एक्स्ट्रा थे, नेगेटिव चार्ज मतलब एक्स्ट्रा है ना इधर, तो एक्स्ट्रा है तो उसने डायरेक्टली दे दिया, बट ये इससे थोड़ा कम इजीली देगा। और इधर तो बोल रहा है कि भैया आप इलेक्ट्रॉन दे दोगे क्या, तो ये दे तो देगा, बट ये तो एफडी हो रखी है, एफडी तोड़नी पड़ रही है इनको, अरे ये बॉन्डिंग हो रखी है, बॉन्ड को ब्रेक करके तब इधर Resonance हो रहा है, तो ये तो सबसे स्लो होगा ही होगा, क्लियर है। तो इसलिए इसकी स्ट्रेंथ क्या मानी जाती है, कम मानी जाती है, ठीक है बेटा। तो ये बिल्कुल सिंपल सा पॉइंट है, याद करने जैसा कुछ भी नहीं है, कॉमन सेंस है, ठीक है भाई। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नोट है हमारे पास, नोट नंबर टू, ये भी आपको काफी देखने को मिलेगा कि extended resonance linear conjugation is more stable than cross conjugation, ठीक है। लीनियर कंजुगेशन जो होता है एक्सटेंडेड, मतलब एक ही लाइन में ऐसा चलता जाए, एक ही डायरेक्शन में ऐसे चलता जाए, वो कंजुगेशन ज्यादा अच्छा होगा क्रॉस कंजुगेशन से। क्रॉस मतलब जहां पे चीजें एक दूसरे को क्रॉस कर रही है उसको हम क्रॉस कंजुगेशन बोलते हैं। बट इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि नेचर ऑफ बॉन्डिंग सेम होनी चाहिए, मतलब ऐसा कुछ तो होना चाहिए जिसमें हम कंपेयर कर सके, ठीक है। अब देख लो हमारे पास कि क्रॉस कंजुगेशन क्या होता है, वो भी तो समझना जरूरी है। तो क्रॉस कंजुगेशन क्या है हमारे पास, if two groups are in conjugation with a particular group but not conjugated with each other then it is called cross conjugation. क्या है क्रॉस कंजुगेशन, मतलब ये ट्रायंगल हो गया, लव ट्रायंगल जैसा, ठीक है। क्या हो रहा है भाई, ए देखो ये आपको काफी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि आपके काम की बात बोल दी है ना मैंने। ए बी के साथ कंजुगेट कर रहा है, ठीक है, या फिर ऐसा बोले बी है वो ए के साथ कनेक्टेड है, ठीक है, और बी किसके साथ कनेक्टेड है, सी के साथ भी कनेक्टेड है।
और ए और सी का कोई कनेक्शन नहीं है। भाई ये बी तभी तो पंगे लेगा, भाई बी ये तभी तो पंगे लेगा, बी ए के साथ कनेक्टेड है, बी सी के साथ भी कनेक्टेड है, बट ए और सी कनेक्टेड नहीं है। तो ए और सी कनेक्टेड नहीं होंगे तभी बी दो के साथ कनेक्ट हो सकता है। अगर ए और सी दोनों को जानेंगे तो बी को दो दो के साथ थोड़ी ना कनेक्ट होने देंगे। बात समझ में आ रही नहीं आ रही बेटा? ठीक है, अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको बी बनना है या ए और सी बनना है। ठीक है, ठीक है भाई, चलो अब हम बात करते हैं केमिस्ट्री की। ये तो सिंपल सी बात होगी हमारे, जो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आई होगी। वैसे देखो इस टाइप से हमारे पास कंजुगेशन है कि जैसे मान लो ये है C H two double bond C H single bond C H, ठीक है। फिर क्या है हमारे पास सी एच, या इसको मैं एन एच कर दूं क्या, सी एच प्लस कर देता हूं, सी प्लस किया, ठीक है। इधर C H double bond C H two, C H double bond C H two, ये हमारे पास है भाई, ठीक है। अब देखो इस वाले ग्रुप को मैं बोल रहा हूं ए, ये वाला ग्रुप क्या है मेरे पास ए, ये ग्रुप कौन सा है सी, ठीक है। और ये भाई साहब है जो लीजेंड है अपने, है ना, ये क्या है बी। देखो double single positive charge conjugation में है, double single positive charge conjugation में है, डबल सिंगल सिंगल डबल, तो इधर दो सिग्मा बॉन्ड आगे, इधर कंजुगेशन नहीं है। तो इस टाइप का अगर कंजुगेशन होगा तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, क्रॉस कंजुगेशन। क्या बोलते हैं, क्रॉस कंजुगेशन, ठीक है। और एक्सटेंडेड कंजुगेशन क्या होता है, एक्सटेंडेड कंजुगेशन होगा हमारे पास, तो अब मैं एग्जांपल दूं, अगर मान लो सी एच टू प्लस है, C H double bond C H C H double bond C H two, एक तो हमारे पास ये दे रखा है और दूसरा है हमारे पास C H two double bond C H C H plus C H double bond C H two. इन दोनों में से अगर हम स्टेबिलिटी की बात करेंगे तो ये ज्यादा स्टेबल होगा, क्यों, because इधर एक्सटेंडेड कंजुगेशन है। क्या है, एक्सटेंडेड कंजुगेशन, ठीक है। और ये क्या है हमारे पास, क्रॉस कंजुगेशन। क्या है बेटा, ये हमारे पास है क्रॉस कंजुगेशन, ठीक है। तो ये इन दोनों में से ज्यादा कौन, किसको प्रायोरिटी दी जाती है, एक्सटेंडेड को। क्यों दे रहे हैं, क्योंकि इधर नेचर ऑफ बॉन्डिंग सेम है, दो पाई बॉन्ड, दो pi bond, number of carbon same, number of hydrogen same, positive charge भी सेम, ठीक है बेटा। तो अगर इस टाइप का कुछ आता है तो उसको क्या बोलते हैं हम, एक्सटेंडेड कंजुगेशन। तो ये एक्सटेंडेड कंजुगेशन ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। क्यों दी जा रही है, क्योंकि इधर एक ही जगह, मतलब एक ही डायरेक्शन में चार्ज का सेग्रीगेशन हो रहा है, कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं कर रहा। ये जो सी एच प्लस है ये ये बोलता है कि मेरे साथ कंजुगेट करो, ये बोलता है मेरे साथ, ऑब्वियस सी बात है, ये बोल रहा है कि मेरे साथ, एक ही टाइम पे अगर दोनों ने बुला लिया तो प्रॉब्लम है भाई। बी को अगर मिलने के लिए ए ने भी उसी टाइम बुला लिया और सी ने भी उसी टाइम मिला लिया तो, तो पंगे है ना, तभी तो प्रॉब्लम होगी। इसलिए क्रॉस अच्छा नहीं होता, एक्सटेंडेड करो जो ज्यादा टाइम तक रहता है और अच्छा रहेगा, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास आ गया, ठीक है। अब बेटा इस वाले lecture में हम इतना ही पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट lecture में हम इससे आगे बात करेंगे कि जो हमने बात कही थी, कौन सी बेटा, जिसमें हमने बोला था कि आपको कि जो हम कंट्रीब्यूटिंग Resonance हाइब्रिड जो हमारे पास बन रहा था उसमें हम बात कर रहे थे कंट्रीब्यूशन की, कि किस टाइप से कौन सी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। उसका आंसर था सर जो ज्यादा स्टेबल होगी। तो उधर हमारा क्वेश्चन बचा हुआ है कि सर स्टेबिलिटी का कैसे पता चलेगा, तो वो हम बात करेंगे नेक्स्ट lecture में। तो अभी आपको क्या करना है बेटा, जहां कहीं भी आपको Resonance होता दिख रहा है उसका Resonance बनाए, ठीक है, और चेक करें। कंजुगेशन जितना हो सके कंजुगेटिंग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स वगैरह ड्रॉ करें बेटा, जहां कहीं भी दिखता है आपको, ठीक है। बेंजीन में है अपने पास, नाइट्रोबेंजीन हो गया, ठीक है, एनिलीन, फिनोल, ठीक है, बेंजोइक एसिड, बेंजल्डिहाइड, ठीक है, एसिटोफिनोन, जहां कहीं भी दिख रहा है बेटा सबके आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाएं जितना भी पॉसिबल है, उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें। आपको दिख जाना चाहिए कि इधर Resonance हो रहा है, ठीक है भाई। तो आज के lecture में इतना ही है बेटा, नेक्स्ट lecture में हम आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट lecture में हम पढ़ेंगे प्लस एम क्या होता है, माइनस एम क्या होता है, उसके एप्लीकेशंस क्या होंगे, ठीक है। तो आज के lecture में बेटा इतना ही है। ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से पढ़ते रहे, मुस्कुराते रहे, स्वस्थ रहे। Thank you.